हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे। तो ये है नाइन्थ क्लास का भूगोल का दूसरा चैप्टर और ये बिहार बोर्ड के नाइन्थ क्लास का है। शुरू करते हैं दूसरे नंबर अध्याय का, जिसका नाम है भौतिक स्वरूप, संरचना एवं उच्चावच। और मैं चाहता हूँ जितना जल्दी हो सके बिहार बोर्ड को कंप्लीट करके एनसीईआरटी की तरफ बढ़ा जाए और एनसीईआरटी में सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक जो भी सब्जेक्ट है सारे सब्जेक्टों को topic by line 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 किताब से एकदम आप लोग को डिटेल में पढ़ा दूँ, ताकि एग्जाम में आप लोग का परफॉर्मेंस बहुत बेहतर हो जाए। शुरू करते हैं, इसमें देखेंगे सबसे पहले यहाँ लिखा अपक्षय, अपरदन और निक्षेपण। देखिए ये तीनों कारण से क्या होता है कि पृथ्वी पर का, धरती पर का जो भू संरचना होती है यानी ज़मीन जो रहता है वो चेंज होते रहता है, यानी कभी टूटेगा। अब होता क्या है, कहने का मतलब क्या है कि किसी भी कारणों से जब भूमि की संरचना बदल रही है, उसको मूल्य अगर मूल्य मुख्य कारण देखा जाए तो अपक्षय है, अपरदन है, निक्षेपण है। अपक्षय मतलब क्या होता है कि मान के चलिए कि हजारों लाखों वर्षों के बाद वो धीरे धीरे बुढ़ा के टूट गया, घीस पीट के बर्बाद हो गया। पहाड़ है, नदियाँ है, झील झरना, ये भूमि पर के जो भी आकृति है। अपरदन मतलब क्या होता है, टूट जाना, है ना, घसक जाना। निक्षेपण मतलब क्या होता है, निक्षेप यानी नदियों द्वारा नया जमीन को, नया मिट्टी को लाकर जमा कर दिया गया, यानी नदियों द्वारा, पानियों द्वारा जब नई भूला भू आकृतियों की निर्माण होती है या पुरानी भू आकृतियों की संरचना बदल जाती है, इसे कहा जाएगा निक्षेपण। यानी सिंपली बात, पृथ्वी पर के जो भी भू आकृतियों में चेंजिंग देखने के लिए हमें मिलता है कि कभी दिखता है कि पहाड़ बड़ा था अब छोटा हो गया या टूट गया, तो ये सब किन कारणों से होता है, अपक्षय से, अपरदन से और निक्षेपण के कारण होते रहता है। ठीक है, आगे जी यहाँ लिख रहा है एक वर्ड प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत। अब ये प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत मतलब क्या होता है, देखिए पूरी दुनिया जो है ना अलग अलग प्लेटों में बटी हुई है। जैसे पूरी दुनिया पहले था, एक ही मात्र प्लेट था जिसका नाम था पेंजिया, और इसके चारों तरफ पानी था, इसका नाम है पेनथलासा। क्या नाम था, पेनथलासा नाम था। पेंजिया जो है ना हजारों वर्षों के बाद टूट गया। टूटने के बाद ये दो दो भागों में बढ़ गया, जिसका नाम रख गया अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड। ये ऊपर वाला अंगारा लैंड और नीचे वाला गोंडवाना लैंड, ये दो भागों में बढ़ गया। ठीक है, याद रखिए कितने दो भागों में, दो भागों में बढ़ गई ये। अब ये क्या हुआ ना कि जब ये दो भागों में बटा, अंगारा लैंड और ये गोंडवाना लैंड दो भागों में जब बटा, तो ये इसके बीच में एक सागर था, इस सागर का नाम था तेथिस सागर। अब ये समय के साथ ये भी दो भाग, ये ये जो अंगारा लैंड गोंडवाना लैंड है ये भी टूट गया अन्य भागों में। टूट के नया जो है नए नए प्लेटों का निर्माण हुआ, नए नए भूभागों में बटा, जिसको हम लोग कॉन्टिनेंट आज कहते हैं, लोग महादेश भी कहते हैं लोग। तो इस तरह धरती पर वर्तमान समय में छः बड़े प्लेट है, छः बड़े बड़े प्लेट है, है ना, जो धरती के ऊपर ऐसे फ्लोटिंग कर रहा है, घूम रहा है। अब वो जितने भी प्लेट है ना ये फ्लोट करते रहते, घूमते रहते, कोई ऐसे जाता है यानी एक दूसरे के विपरीत, कोई एक दूसरे के समानांतर आता है, एक दूसरे के सामने आ जाता है, है ना, कोई एक दूसरे से दूर जाता है, क्या होता है, कोई एक दूसरे से दूर भाग रहा है। अब ये प्लेटों को आपस में आने, दूर भागने या रगड़ के ऐसे जाने से बहुत क्रियाएं संपन्न होती है। क्या क्या होती है सबको जानेंगे लोग। यहाँ सबसे पहले समझते हैं इस प्लेट विवर्तन की शब्द का सबसे पहले प्रयोग जिसने किया था उनका नाम था तूजो विल्सन। क्या नाम था भैया, तूजो विल्सन। यानी कि प्लेट विवर्तनिकी शब्द जिसने दिया था उनका नाम था तूजो विल्सन, और इन्होंने बताया 1965 में।
किंतु सिद्धांत दिया था कौन? प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत दिया था। सिद्धांत मतलब होता है कि इसकी आइडियोलॉजी, इसकी सिद्धांत, जैसे नहीं होता आपका अपना पर्सनल सिद्धांत होगा, उसी तरह प्लेट विवर्तनी का एक अलग ही सिद्धांत है कि किस तरह कार्य करता है प्लेट, क्या है नहीं है, ये सारी चीज़ों के बारे में पूरी कहानी प्लेट विवर्तनी के सिद्धांत को किसने समझाया था? जे मार्गन ने समझाया था, डब्ल्यू जे मार्गन ने। तो मार्गन से दिख रहा है कि मार्ग दिखाने वाला, तो मार्गन जी क्या करेंगे? प्लेट विवर्तनी के सिद्धांत बताएंगे, ठीक है। इन्होंने कहा कि छह बड़े प्लेट है और अन्य छोटे छोटे प्लेट है। छह बड़े प्लेट कौन कौन से है? तो ऑस्ट्रेलियाई या भारतीय भूखंड, अफ्रीकी भूखंड, अमेरिकी भूखंड, यूरेशियाई भूखंड, प्रशांत भूखंड, अंटार्कटिका भूखंड। ये छह प्लेटों में बांट दी, आगे फिगर में दिया हुआ है, उसको बेहतर तरीके से आपको दिखा दूंगा। छोटे प्लेटों में कौन कौन बेटा? Arabia, Philippines, Juan de Fuca, Cocos, Nazca, Scotia, Caribbean, Somalia, Bismarck, ये नौ छोटे प्लेटों में भर दिया गया। यहाँ लिख रहा है कि प्रायद्वीपीय जो पठार होता है ना, वो भूपर्पटी पर सबसे पुराने भागों में से। अब प्रायद्वीपीय क्या है, यहाँ समझिए सिंपल। भारत का जो दक्षिणी भाग है ना, दक्षिणी भाग, इसको प्रायद्वीपीय भाग बोला जाता है। क्यों? देखिए, जिसके भी तीन तरफ से पानी है ना, उसको हम लोग प्रायद्वीप बोलते हैं और उसके नीचे वाले भागों को अंतरीप बोलते हैं। इस बात को दोनों को याद रखिएगा। अब भारत का जो नीचे वाला भाग है, ये दुनिया का और लगभग लगभग देखा जाए भारत का, भारत का सबसे पुराने भागों में से एक है, दुनिया में भी सबसे पुराने भागों में से एक है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि यह भूखंड कभी समुद्र में नहीं डूबा है, अर्थात यह भाग सबसे प्राचीन, कठोर और मूल भूखंड है। सबसे प्राचीन है, कठोर है और मूल भूखंड है कौन? भारत के दक्षिणी भाग या प्रायद्वीपीय भाग। कह रहा प्लेटों की गति करने के कारण उसके अंदर एवं ऊपर के शैलों में दबाव और तनाव उत्पन्न होने के कारण मोड़ यानी कि वलन, भ्रंशीकरण, ज्वालामुखी क्रियाएं उत्पन्न होती है। अब ये क्या होता है, देखिए मान के चलिए कि प्लेट एक दूसरे की तरफ बढ़ेगा, ये इधर बढ़ रहा है और ये इधर बढ़ रहा है, तो क्या होगा? इसके फलस्वरूप ये पहाड़ एक दूसरे के ऊपर ऐसे चढ़ जाएगा और एक पहाड़ का निर्माण हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पहाड़ का निर्माण हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो ये पड़े प्लेटो क्या हो रहा है? वलन हो रहा है। वलन मतलब मुड़ रहा है प्लेट, ठीक है। ऐसे फिर प्लेट ऐसे आया, ऐसे मुड़ गया, तो ये सब क्या आ रहा है? पहाड़ के निर्माण हो रहा है। हो रहा है कि नहीं हो रहा? पहाड़ का निर्माण हो रहा है। इस तरह पहाड़ के निर्माण होते जा रहा है। इसको बोलते हैं कि प्लेटों में वलन हो जाना या मोड़ हो जाना। अब भ्रंशीकरण क्या हुआ? जैसे मान के चलिए प्लेट है, अब ये प्लेट क्या हो गया, अचानक से ऐसे धंस गया, है ना, धंस गया, बीच वाला भाग क्या हो गया, धंस गया। अब धंसने से क्या हो गया, ऐसे तो एकदम सीधा सीधा तो स्केल की तरह तो कटेगा नहीं, धंसेगा तो क्या होगा, ऐसे डिजाइन बन जाएगा, है ना, ऐसे डिजाइन बन जाएगा, बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? ये धंसा तो ऐसे डिजाइन बन गया, बन गया कि नहीं बन गया, है ना। अब ये धंसने की वजह से क्या हुआ कि प्लेट ऐसे इस तरह, ये इस तरह डिजाइन बन गया। अब एक नया पहाड़ का निर्माण हो गया, इसको बोलेंगे भ्रंश घाटी या भ्रंशीकरण। मतलब क्या हो गया, धंस जाना, पृथ्वी के भूभाग को नीचे धंस जाना भ्रंशीकरण कहलाता है। अब ज्वालामुखी, जब प्लेट एक दूसरे से दूर भागेंगे तो बीच में गैप हो गया, गैप के में क्या होगा, आराम से निकल जाएगा कौन, नीचे में जो बैठा हुआ मैग्मा है। सेवेंथ क्लास में पढ़ाए थे कि धरती के अंदर में क्या है, मैग्मा है, धधकता हुआ आग है। वो धधकता हुआ आग बाहर ऐसे निकलेगा, धधकते हुए बाहर निकलेगा और बाहर निकल के ऐसे जमा होने लगेगा। अभी जमा हो गया क्या हो जाएगा, एक चट्टान की तरह बना लेगा, जिसको हम लोग अग्नेय चट्टान बोलते हैं। यानी कि प्लेट जब दूर भागेगा तो क्या होगा, ज्वालामुखी क्रिया आपको देखने के लिए मिल सकती है।
अब आ गया जी, यहाँ जो मैं बता रहा था कि छह बड़े बड़े प्लेट जो है, ये रहा छह बड़े बड़े प्लेट। यहाँ देखिए ये पूरी जो प्लेट है ना, ये पूरी प्लेट जो है, ये पूरी प्लेट ये क्या है, तो यूरेशियाई प्लेट है। यूरेशियाई प्लेट क्या है, और यहाँ जो ये पूरी प्लेट है इसको बोल रहे थे इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट। क्या बोले था, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट। यहाँ जो ये पूरी प्लेट है, है ना, ये प्लेट, ये पूरी प्लेट है, ये प्लेट के अंतर्गत क्या आता है, तो अफ्रीकी प्लेट, ठीक है। और ये पूरी प्लेट के अंतर्गत क्या आता है, तो अमेरिकी प्लेट, और यहाँ से उत्तरी अमेरिकी, ये यूरेशियाई का ही हिस्सा है। और ये जो पूरा बड़ा सा दिख रहा है ये प्रशांत महासागरीय प्लेट। ये सभी प्लेट आपस में क्या होते हैं, फ्लोटिंग करते रहते हैं, मूविंग करते रहते हैं। अब देखिए जहाँ एक प्लेट दूसरे प्लेट से सटता है ना, ये देखिए यहाँ है ना, चाहे आप यहाँ देखिए है ना, यहाँ पर देखिए एक प्लेट दूसरे प्लेट से सटा हुआ है, चाहे आप यहाँ देखिए ये प्लेट एक दूसरे से सटा हुआ है। तो इस कारणों से क्या होता है ना, जहाँ एक एक प्लेट दूसरे प्लेट से सटा हुआ है, यानी जहाँ प्लेट के एंड हो रहा है दूसरा प्लेट शुरू हो रहा है, उस भाग में भयानक भूकंप आते हैं। क्या होते हैं, भयानक भूकंप आते रहते हैं। यही कारण है कि इसी जगह पर है जापान। क्या है, जापान है, इसीलिए जापान में बहुत भयंकर भूकंप देखने के लिए मिलता है। आ गया जी, नेक्स्ट समझते लो, इसको देखते लो। कुछ प्लेटों, अब कुछ प्लेट एक दूसरे के करीब आते हैं। क्या होता है, कुछ प्लेट एक दूसरे के करीब आते हैं तो क्या होगा, देखिए जब एक दूसरे के करीब आएगा कोई भी आदमी या कोई भी चीज़ तो क्या होगा, विनाश होगा। तो विनाशी प्लेट सीमांत का निर्माण करती है। जब प्लेट एक दूसरे के करीब आएगा, मान के चलिए ये इधर से आ रहा है और ये इधर से आ रहा है, तो जाहिर सी बात है जब एक दूसरे के करीब आएगा तो टकराएगा। टकराने के बाद क्या होगा, टकराने के बाद क्या होगा, ये प्लेट का विनाशी प्लेट का निर्माण करेगा, करेगा कि नहीं करेगा, यानी कि एक नया भूखंड बनेगा, है कि नहीं है। तो वही करा है कि जब प्लेट एक दूसरे के करीब आते हैं तो क्या होता है, विनाशी प्लेट सीमांत का निर्माण करती है। और कुछ प्लेट एक दूसरे के दूर जाती है तब क्या होता है, निर्माणक प्लेट सीमांत का निर्माण करती है, यानी दूर भागेगी तो एक नए भूखंड का निर्माण होगा। क्या होगा, एक नए भूखंड का निर्माण होगा, निर्माणक प्लेट सीमांत का निर्माण करेगी। परंतु जब एक दूसरे के रगड़ के जाती है, यानी ये इधर भागेगा और ये इधर भागेगा, जब ये एक दूसरे का रगड़ के जाती है ना, तो इस इस कंडीशन क्या होता है, संरक्षी प्लेट सीमांत कहते हैं। इसको क्या कहेंगे, तो इस एक दूसरे के विपरीत रगड़ के जाती है तो संरक्षी प्लेट सीमांत इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है, संरक्षी प्लेट सीमांत, याद रखिएगा। अब समझ आ गया। अब ये दो इस क्रियाओं से या तो प्लेट आपस में करीब आएगी, दूर जाएगी, या एक दूसरे को रगड़ के जाएगी, इससे नए नए भूखंड का निर्माण होगा, नए नए चीज़ों का बनेगा, भू आकृतियों में चेंजिंग आएंगी। अब यहाँ पर समझिए, पृथ्वी का उत्पत्ति जो है, हमारे पृथ्वी की जो उत्पत्ति है पाँच अरब वर्ष पूर्व हुई थी। याद रखिएगा कितना वर्ष पहले, क्वेश्चन दे सकता है पृथ्वी की उत्पत्ति निम्न में से कितने वर्ष पहले या कितने वर्ष पूर्व हुआ था, तो पाँच अरब पूर्व, याद रखिएगा पाँच अरब पूर्व हुई थी। इसमें पृथ्वी इससे आयु को चार महाकाल में बांटा गया। जैसे हम लोग को कैसे एज को बांटा गया, बाल अवस्था, उसके बाद से बाल अवस्था के बाद शिशु अवस्था, बाल अवस्था, प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था, उसी तरह बांटा गया। उसी तरह पृथ्वी को भी एज को, ये पाँच अरब वर्ष जो बीत चुका है, इसकी एज को चार भागों में बांटा गया। पहले को बोला गया अजैविक, दूसरे को बोला है पूरा जीव या प्रारंभिक, तीसरे को बोला है मध्य जीव चौथे को बोला है नूतन जीव। ये चार एजों में बांटा गया है। अब इसमें कह रहा है कि पूर्व कैम्ब्रियन की सबसे लंबी अवधि रही है। तो जो पूर्व कैम्ब्रियन युग है, क्या है पूर्व कैम्ब्रियन युग, ये क्या है, सबसे लंबी युग रहा गया, जो पृथ्वी की उत्पत्ति से लेकर आज से लगभग पचपन करोड़ वर्ष पहले समाप्त हुआ। तो पचपन करोड़ वर्ष पहले जो पृथ्वी की एज थी वो, यानी वो अपना एज समाप्त कर दिया, बीत चुका है, जैसे अभी आपका है कि बचपना से आगे बढ़ चुके, उसी तरह पृथ्वी का जो एज जो है ना कैम्ब्रियन युग से आगे निकल चुका है। कब कब अपना कैम्ब्रियन युग को छोड़ा, तो पचपन करोड़ वर्ष पहले इसे कैम्ब्रियन युग को छोड़ के आगे बढ़ गया, आ गया जी। अब भारत बीस करोड़ वर्ष पूर्व सुदूर दक्षिण में था। भारत क्या था, दक्षिण साइड में था, यानी कि नीचे में था, दक्षिण साइड में था, दक्षिण साइड में था, जो कि गोंडवाना लैंड का भाग था, गोंडवाना लैंड का भाग था। एक्चुअली में क्या था ना कि यहाँ जो ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट आप देखते होंगे, ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट देखते हैं, ठीक है, क्या करते हैं, ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट आप देखते हैं, यहाँ जो अफ्रीकी कॉन्टिनेंट है और हम लोग का जो यहाँ पर है भारत, अपना अपना प्यारा सा जो भारत है, ठीक है, ये भारत है, ये कभी यहाँ का हिस्सा था। क्या था, ये कभी यहाँ का हिस्सा था, याद रखिएगा। कहाँ का हिस्सा था, यहाँ का हिस्सा था। यहाँ से ये धीरे धीरे घसकते घसकते, यानी ये वही कह रहा है कि सुदूर क्या था, ये दक्षिण में था, जो कि गोंडवाना लैंड का हिस्सा था। अभी हमने पढ़ाया कि ऊपर में अंगारा लैंड, नीचे में गोंडवाना लैंड, तो ये गोंडवाना लैंड का हिस्सा था भारत। यहाँ पर हम लोग का भारत यहीं पर था, यहाँ से टूटा और टूट के निकल के चला गया। टूट के कहाँ चला गया, टूट के चला गया, ऊपर आके टकरा गया। तो ये कभी गोंडवाना लैंड का हिस्सा था। गोंडवाना लैंड में भारत, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका शामिल था, है ना। जितने भी नीचे के हैं, ये ऊपर वाला अंगारा लैंड टूटा तो उत्तरी अमेरिका, उसके बाद यूरोप और एशिया बना। और ये गोंडवाना लैंड जो टूटा तो इधर से दक्षिणी अमेरिका, क्योंकि दक्षिणी अमेरिका इधर बगल में, उसके बाद अफ्रीका बना, अफ्रीका के बाद भारत बना और भारत के बाद ऑस्ट्रेलिया बना। इसी तरह बना जी, ये टूट के इधर बन गया, ये टूट के इधर बन गया, एक नहीं है। आगे जी, अब कह रहा है कि जो प्लेट जो गति करती है ना, ये सब अलग अलग जगह अलग गति करती है। प्लेटों की गति देखा जाएगा तो आर्कटिक कटक में ढाई सेंटीमीटर मात्र घसकता है, जबकि प्रशांत महासागर में पाँच से अठारह सेंटीमीटर घसक जाता है। और ये क्वेश्चन के दम भी भी आइए, एकदम पकड़ लीजिएगा, ना आने का सवाल ही नहीं पैदा होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन खूब आएगा, एकदम पूरे मन से इसको रटते रहिएगा, दस बार इसको पढ़िए खूब, टाइम तो बहुत ज़्यादा है आप लोगों के पास में, क्योंकि इस चीज़ को तो इतना बार आप लोग पढ़ चुके होंगे लोग, और बार बार पढ़िए। होता क्या ना, एग्जाम का लास्ट में आप लोग मोस्टली आदमी थोड़ा सा कन्फ्यूज आ जाता है कि एग्जाम का डेट बढ़ रहा है तो थोड़ा सा दिक्कत होने लगता है, लेकिन खूब इसको पढ़िएगा और मैं खुद रिवीजन कराते रहूँगा। यहाँ पे आ जाइए, प्लेट जो होता है ना, इसकी प्रति वर्ष, यानी कि प्रति वर्ष आर्कटिक कटक में, आर्कटिक आप जानते हैं आर्कटिक महासागर, ठीक है, अंटार्कटिक, अंटार्कटिका तो नीचे महादेश है, आर्कटिक ऊपर महा, महासागर है जो कि नॉर्थ साइड में है, तो उत्तर में जो सबसे नॉर्थ पोल साइड में जो महासागर उसको आर्कटिक महासागर कहा जाता है। उस महासागर में ढाई सेंटीमीटर ही प्लेट घसकता है, लेकिन प्रशांत महासागर में बहुत तेज़ी से फ्लोट करता है प्लेट, पंद्रह से अठारह सेंटीमीटर घसक जाता है। आ गया जी।
यहाँ लिखा है यूरेसी यूरेशियाई प्लेट से टकराया। ये क्या है, वही मैं बताने की कोशिश कर रहा था। जो नीचे से जो गोंडवाना लैंड के जो हिस्सा भारत आया ना, ऊपर आया, ऊपर आने के बाद ऊपर में था यूरोप, ये यूरेशियाई प्लेट। क्या था? यूरेशियाई प्लेट। यूरेशियाई प्लेट से नीचे वाला जो प्लेट आकर, यानी भारतीय प्लेट या भारतीय ऑस्ट्रेलियाई प्लेट, दोनों तो एक ही प्लेट है, ये आके क्या हुआ, इससे टकराया। टकराने के फलस्वरूप क्या हुआ, जैसे ही आकर टकराया, इससे टकराया और ये ऊपर में था, इससे टकराया। टकराने के बाद क्या हुआ, मान के चलिए कि ये इधर से इधर से और इधर से ये ये आकर टकराएगा तो क्या होगा, एक दूसरे के ऊपर कोनो ना कोनो चढ़ेगा, चढ़ेगा कि नहीं चढ़ेगा? ये एक दूसरे से क्या हुआ, ये इधर आया और ये इधर आया, एक दूसरे के ऊपर क्या हो गया, चढ़ गया। अब ये चढ़ेगा तो ऊपर वाला ऐसे तो लटका तो नहीं रहेगा, ये टूट के भसक के नीचे गिर जाएगा, गिरेगा कि नहीं गिरेगा? अभी गिर के क्या हुआ, ये ऐसे पहाड़ का निर्माण करा लिए, क्या कर लिए, एक ही पर्वत का निर्माण हो गया, पर्वत का निर्माण हो गया। अब ध्यान से देखिएगा ना आप लोग, ध्यान से देखिएगा लोग, तो ये हम लोग के भारत के पीछे साइड में इधर चाइना है, चीन है कि नहीं चीन है पीछे साइड में, हिमालय पर्वत के उल्टे साइड में क्या है, चाइना है, और इधर भारत का इधर ये वाला हिस्सा है, यानी हिमालय पर्वत के नॉर्थ साइड में क्या है, नॉर्थ साइड में जाएंगे तो चाइना है, और हिमालय पर्वत से इधर दक्षिण साइड में आएंगे तो क्या है, हम लोग का भारत महादेश है, मतलब उपमहादेश, भारतीय उपमहाद्वीप है, ठीक है। तो इससे बताने की मैं क्या कोशिश कर रहा हूँ कि इस साइड अपने तरफ में ढाल ज़्यादा है और उस साइड में खड़ी ढाल है। इसका मतलब क्या हुआ, मान के चलिए अगर ये ये चाइना वाला जो प्लेट अगर आकर टकराया रहता भारत से, भारत से टकराया रहता और भारत के ऊपर आकर चढ़ गया रहता, तो ये जब आएगा आके ये टकराएगा तो इसकी दूरी लंबी होगी, और भारत से टकराएगा तो ऐसे खड़ी रहती है, भारत की तरफ खड़ी रहती है। <clears throat> जबकि इसका उल्टा हुआ है, इसका उल्टा कैसे हुआ है, भारतीय प्लेट जो है ये गया हुआ है, ये जाके ऐसे टकराया हुआ और टकरा के चाइना वाला प्लेट यानी यूरेशियाई प्लेट से टकराया है, और टकराने के बाद वहाँ से खड़ा टकरा के ऐसे खड़े ऐसे गिर गया है। इस कारण से भारत की तरफ देखिएगा तो इसका ढाल जो है ना दूर तक है, और जबकि चाइना में इसकी खड़ी ढाल मिलती है। इसी तरह यही इसीलिए कहा जाता है कि उस तरफ से हिमालय पर्वत पर चढ़ना मुश्किल है, जबकि भारत की तरफ से हिमालय पर्वत चढ़ना आसान है, क्योंकि इसकी ढाल जो लंबी है, हमने को ढलान लंबी है। इससे स्पष्ट होता है कि भारतीय प्लेट ही जाके उसी से टकराए, इसीलिए वैज्ञानिक बोला कि भारतीय प्लेट ही जाके टकराए यूरेशियाई प्लेट से। समझ आया, क्योंकि ढाल से मालूम चल गया, जिधर ढाल ज़्यादा यानी यही गया था, इधर टकरा था, और जिधर ढाल कम यानी ये टकरा के जाके ऐसे गिर गया, है ना, गिर के टकरा के मुड़ गया जाके, समझ आया। इसीलिए बताया वैज्ञानिक कि हमारे तरफ से ही गया है भारत, हम ही लोग से मतलब इधर से जाकर टकरा है यूरेशियाई प्लेट से। अब ये जो घटना है ना, सात करोड़ वर्ष पूर्व घटना घटी थी। अब हुआ क्या ना कि जब भारतीय प्लेट जाके उसे टकराया तो उसके बीच में एक छोटा सा सागर था। क्या था? सागर था। उस सागर का नाम था तेथिस सागर, तेथिस सागर, ठीक है। ये तेथिस सागर क्या हुआ ना, जब इस टकरा, जब ये जमीन उठ रहा था, उठ रहा था, ऐसे उठते जा रहा था, उठते जा रहा था, तो तेथिस सागर भी नीचे से क्या हो रहा था, उठ रहा था, ये भी उठ रहा था, क्योंकि पूरा जमीन उठा ले जा रहा था, पूरे पहाड़, तो नीचे से पूरी जमीन को उठा रहा था, तेथिस सागर भी उठ गया। तेथिस सागर सबसे ऊपर चल गया, टॉप पर हिमालय के, यहाँ पर पहुँच गया। तो वही कह रहा है तेथिस सागर के भूसन्नति अवसादी चट्टानों के वलन पैदा हुआ है ना, तो यानी तेथिस सागर के भूसन्नति से, यानी तेथिस सागर के आगे पूरी तरह से समा गया। किसमें समा गया? हिमालय पर्वत में समा गया। और समाने के बाद वहीं पर एक नया भूखंड बना जिसका बोला गया कौन सा? हिमालय पर्वत, हिमालय माउंटेन। ठीक, यहाँ का रहा कि पृथ्वी केवल पहले पेंजिया भाग था, उत्तर में गोंडवाना लैंड, अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड, ये सारी कहानी बताई दी। उसके बीच में तेथिस सागर था, सब समझा दिया आप लोग को। आगे आ जाइए, यहाँ पर समझिए, यहाँ क्या रहेगा कि कि बड़ी द्रोणी या बेसिन का निर्माण होता है। अब बड़ी द्रोणी और बेसिन का मतलब क्या होता है? देखिए, जब नदियाँ बहुत चौड़ी हो जाती है ना तो इसको बोलेंगे बहुत बड़ी द्रोणी है इसकी, है ना, ढेर पानी लेके जाता है। जब हिमालय पर्वत से निकलेगी तब एकदम चौड़ा निकलेगी, आगे जाते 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 फिर पतला होते होते बहुत पतला हो जाता है और मुहाने में जाके ऐसे गिर जाती है। तो बड़ी द्रोणी का निर्माण करती है, बेसिन का निर्माण करती है। जो नदियाँ जितना ऊपर से आएगी और जित नदियों में जितना ज़्यादा पानी होगा उतना ही बड़ा द्रोणी का निर्माण करेंगे। अभी फिलहाल में भारत में सबसे बड़ी द्रोणी बनाती है गंगा नदी, याद रखिएगा, ठीक है। अब ये ये लिखा हुआ है कि जो विशाल मैदान कहलाता है, यानी मैदानी भाग कहाँ है? जो नदियाँ द्वारा अपने क्या कहती है, अवसाद ला के चारों तरफ फैला देती है, छोड़ देती है, जैसे एक मैदानी भाग का निर्माण होता है उसे क्या बोलते हैं लोग? समतल मैदान या मैदानी भाग बोलते हैं। ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह कह रहा है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है ना, हिमालय पर्वत का ही हिस्सा है। क्या हुआ कि हिमालय माउंटेन जो ऐसे ऊपर बना तो इस साइड में थोड़ा सा टूट के गिर गया, तो ये बन गया, क्या नाम रखा गया, हिंदू कुश पर्वत। और ये ऊपर वाला गया तो ये तो हिमालय पर्वत है ही। इस साइड में थोड़ा सा टूट के गिर गया तो इसका नाम रखा गया ये पूर्वांचल की पहाड़ी है। और यही पहाड़ी है इधर जाके डूब गया है बंगाल खाड़ी में, फिर उगा हुआ है तो इसका नाम पड़ गया अंडमान निकोबार द्वीप समूह। इस तरह हिमालय पर्वत ऐसे ऐसे आया हुआ है, ठीक है, आ गया ये। अब कह रहे हैं कि भारत में देखा जाए तो ग्यारह परसेंट क्या है, पर्वत है, अट्ठाईस परसेंट क्या है, पठारी भाग है, अठारह परसेंट पहाड़ है और तैंतालीस परसेंट जो है क्या है, मैदानी भाग। अब देखिए पहाड़ और पर्वत में दोनों में थोड़ी सी अंतर होती है। जो भी भूभाग, जो भूभाग जो है मान के चलिए धरती से, धरती से क्या है कि ये भाग 900 मीटर से लेकर 1000 मीटर यानी कि लगभग एक किलोमीटर से ऊंचा हो गया तब इसको बोलेंगे पर्वत। और सेम आकृति सेम डिजाइन बनी हो, बस वो छोटा है, छोटा कितना है तो 900 मीटर से छोटा हो तब उसको बोलेंगे पहाड़। सिंपली बात है। ऐसे पहाड़ अठारह परसेंट है, ग्यारह परसेंट पर्वत है, अट्ठाईस परसेंट पठार है और तैंतालीस परसेंट जो है मैदानी भाग है भारत में। तो सबसे ज़्यादा भाग कौन सा है, मैदानी भाग है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि पहाड़ एवं पठारी भाग की औसत ऊंचाई, यानी पहाड़ और पठारी भाग क्या होगा, 300 से 900 मीटर होता है। अभी ने बोला कि 900 मीटर से छोटा होगा तो उसको पहाड़ बोलेंगे, तो यानी 300 से 900 मीटर के बीच में जो क्षेत्र है उसको पहाड़ या पठारी बोलेंगे। और पठार किसे बोलते हैं, देखिए वो भी उठा हुआ रहता है लेकिन ऊपर जाकर ऐसे सपाट हो गया रहता है, बराबर हो गया रहता है, तो इसको बोलेंगे पठार। और वही उठा ऐसे तिरछा हो गया तो पहाड़ या पर्वत। पर्वत कैसे बोलेंगे, 1000 से ऊपर तो पर्वत और 1000 से नीचे 1000 मीटर यानी वन किलोमीटर, वन किलोमीटर बोल सकते हैं या 900 मीटर बोल सकते हैं। जब इस किताब में 900 मीटर दिया है तो 900 ही मानिएगा, ठीक है। हालांकि कहीं के दे, देते रहता है एक किलोमीटर भी, हालांकि कोई दिक्कत नहीं उसे, आप जो भी याद कर सकते कर सकते हैं। अब आगे, आगे, आगे आ जाइए, मैदानी भाग और तटीय भाग के देखा जाएगा तो ये 160 मीटर ऊंचा है, यानी कि समुद्र से थोड़ा सा ऊंचा है मैदानी भाग, ऐसे थोड़ा सा ये समुद्र हो गया, और इससे कितना ऊंचा है तो 160 मीटर ऊंचा है।
उसके बाद पर्वतीय जो भाग देखा जाएगा तो ये पर्वतीय भाग समुद्र से बहुत ज़्यादा ऊंचा है, ये समुद्र से बहुत ज़्यादा ऊंचा है, कितना है, बारह सौ से लेकर छः सौ छः हज़ार मीटर, यानी कि लगभग छः किलोमीटर तक इसकी ऊंचाई फैली हुई है। किसकी, भारत की। अगर ये पर्वतीय भाग की देखा जाएगा तो ठीक है, मतलब कौन कौन पहाड़ जो है ना छः किलोमीटर से भी ज़्यादा ऊंचा है, और देखा जाए तो आठ किलोमीटर से भी अधिक है, यानी आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर आप सभी पढ़े होंगे हिमालय माउंट एवरेस्ट जो है उसकी ऊंचाई है, ठीक है। आगे आ जाइए, और भारत में जो है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह है एक्चुअली में, आगे आएगा वो भी होगा। अब यहाँ लिखा है कि बृहद हिमालय कश्मीर में डल और बुलर झील के अवशेष के रूप में वहाँ प्रमाण मिलता है, यानी कि कश्मीर में क्या है, डल और बुलर झील है, बस इतना याद रखिएगा। जो मीठे पानी के झील है, जो कि क्या होता है, जो हिमालय से निकलने वाले नदियों के द्वारा ये झीलों का निर्माण होता है। उत्तर की उच्च भूमि, उत्तर की उच्च भूमि के मध्य हिमा, हिमाचल एक हज़ार मीटर से अधिक की गहरी गार्ज बनाती है। तो अगर उत्तर साइड के, नॉर्थ साइड के उच्च भूमि देखा जाएगा हिमाचल वाले एरिया में, तो यहाँ पर एक हज़ार मीटर की गार्ज, एक हज़ार मीटर की गहरी गार्ज बनाती है। गार्ज मतलब होता है ना एकदम, देखिए नदियाँ जब होती है ना कि एकदम गहरी खाई से चली जाती है, जैसे नदी मान के चली यहाँ बहती रही है, नदी क्या किया कि इस एरिया को पूरी तरह से काट दिया है। जैसे ये पहाड़ गया, ये मान के चलिए पहाड़ गया, ये पहाड़ मान के चलिए ऐसे ऐसे बना हुआ पहाड़। अब ये पहाड़ से क्या हुआ कि इधर से नदियाँ आई, नदियाँ का कि पहाड़ को ऐसे काट दी पूरी तरह से, पहाड़ क्या की पूरी तरह से ऐसे काट दी। अब काटने के बाद ये पहाड़ को जितना गहरा बनाएगी ना उतना बोला जाएगा गार्ज का निर्माण करते जाइए। क्या कर गार्ज का निर्माण करते जाइए, जितने गहरा बनाएगी उतने क्या है गार्ज का निर्माण करते जा रही है। तो उस तरह का हिमाचल में देखा जाता है एक हज़ार मीटर एक गार्ज दिया जाता है, एक हज़ार मीटर गहरा गार्ज देखने के लिए मिलता है। कहाँ, हिमाचल प्रदेश में। उसके बाद देखेंगे हिमालय पर्वत की पामीर पठार से निकलकर पूरब की ओर जाता है। पामीर का पठार यानी कि इस वाले भाग जहाँ बोले कि अभी यहाँ से मुड़ गया तो ये हिंदू कुश पर्वत बन गया, और इधर से निकला ये पामीर का पठार है, और यहाँ से निकला, निकल के कहाँ जाती है तो पामीर के पठार से निकल कर कहाँ ले पहुँच रही है तो पूरब की ओर, पूरब की ओर निकलती है पामीर के पठार से। ये पामीर पठार हो गया और इससे पूरब इधर आ गया और इससे इधर पश्चिम हो गया, तो पूरब की तरफ बढ़ रही है। अब पूरब की तरफ बढ़ती हुई हल्का सा क्या हो रही है, दक्षिण की चाप बनाते हुए, दक्षिण चाप मतलब तो आई से दक्षिण तरफ ऐसे चाप बनाते हुए, चाप बनाते हुए उत्तर पूर्व की ओर चली जाती है। क्या चली जाती है, उत्तर पूर्व की ओर चली जाती है। ऐसे चाप बनाते हुए इधर पहुंच गई, क्या कर रही है, ऐसे चाप बनाते इधर पहुंच गई, और ये हो गया इधर पहुंच गई, ये हिंदू कुश पर्वत, ये पामीर का पठार हो गया। अब ये ब्रह्मपुत्र नदी को पार करने के उपरांत दक्षिण को मुड़ जाती है। जैसे ब्रह्मपुत्र नदी के पास पहुंचती है वहाँ से ये दक्षिण की तरफ यानी ऐसे मुड़ जाती है। ये मूर्ति जब है ना तो उसको मुड़ने के बाद ऐसे मुड़ेगी तो यहाँ पर इसको क्षेत्र में अलग अलग पहाड़ के नाम अलग अलग रख दिए। जैसे मान के चलो इस वाले एरिया में इसका नाम पड़ गया है, है ना, क्या नाम पड़ गया, तो जैसे मूर्ति है तो इसका नाम पटगोई है, अरुणाचल प्रदेश में इसका नाम पटगोई कर दिया लोग। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि इधर हम लोग को पूर्वोत्तर जो क्षेत्र है, ये ये वाला जो क्षेत्र हम लोग का है ना, पूर्वोत्तर जो भारत है, ये पूर्वोत्तर भारत वाला जो या नॉर्थ ईस्ट जो एरिया है यानी सेवन सिस्टर जो है, तो हिमालय पर्वत ऐसे आई ऐसे घूमी, ऐसे जैसे इंटर की तो अरुणाचल प्रदेश में इसका नाम पड़ गया पटगोई, अब नागालैंड पहुंची तो नागा पहाड़ी, मणिपुर पहुंची तो लुशाई, और उसके बाद मिजोरम आ गई तो मिजोरम पहाड़ी है। ये सब पहाड़ी अलग अलग नाम इसका पड़ गया। और फिर यहाँ आके डूब गई, और डूबने के बाद फिर नीचे निकली तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह इसी पहाड़ी के नाम है। इसको क्या कहा जाता है? पूर्वांचल की पहाड़ियाँ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पूर्वांचल की पहाड़ियाँ, ठीक है, याद रखिएगा। आगे आ जाइए लो, पूर्वांचल की पहाड़ियाँ, गंगोत्री, यमुनोत्री, सियाचिन, बाल्टोरा, बिया, बियाको, बातूरा प्रमुख क्या है? ये सब हिमालय है। हिमालय मतलब होता है बर्फ, है ना। जैसे पहाड़ है, पहाड़ के ऊपर में क्या है, पूरी तरह से बर्फ से जमा हुआ है, पूरी तरह से एरिया बर्फ से जमा हुआ है, इसको बोला जाता है, है ना, हिमालय, या इसी को बोला जाता है जो हिमखंड ऊपर में बर्फ जमा रहता है वही, ठीक है। अब वैसे वैसे हिमालय जो है, ग्लेशियर जो है, उसका नाम है गंगोत्री, जहाँ से गंगा नदी निकलती है, यमुनोत्री जहाँ से यमुना निकलती है, सियाचिन ग्लेशियर जो दुनिया का सबसे ऊंचा ठंडा युद्ध स्थल है। ठंडा युद्ध स्थल मतलब इतना ऊपर में भी सैनिक वहाँ पर रहते हैं सियाचिन में। वहीं पर है बाल्टोरो, बियाको, बतूरा, सब ये कहाँ पे है तो सियाचिन के आसपास में। और ये सब क्षेत्र जो है कहाँ पे है, काराकोरम पहाड़ी के पास में। काराकोरम पहाड़ी क्या है तो ये बताऊंगा अभी जस्ट आगे। हिमालय से पहले की पहाड़ी है जिसको बोला जाता है ट्रांस हिमालय कहा जाता है, ठीक है, सब बताऊंगा आगे। आगे जी यहाँ पर दर्रे भी है। दर्रे क्या होते हैं? पहाड़ के बीच के रास्ते को दर्रे बोला जाता है। जैसे पहाड़ है और बीच में से रास्ता बन गया आने जाने का, तो क्या बोलेंगे? दर्रा बोलेंगे, ठीक है। जम्मू कश्मीर में जोजिला दर्रा है, बुर्जिला दर्रा है, हिमाचल प्रदेश में बड़ा लाचला है, सीप किला है, उत्तराखंड में थागला है, सिक्किम में नाथुला है और जयलपला है। इतना याद रखिएगा ना, दर्रे तो बहुत सारा है, है ना। और दर्रे को मैं एक सेपरेट वीडियो में बहुत जल्द आप लोगों को बताऊंगा। स्टैटिक जी के जो एक वर्ल्ड हिस्ट्री के वर्ल्ड geography का डाला हूँ, उसी तरह Indian geography का, भारतीय भूगोल का डिटेल में एक अपने पर्सनल नोट्स का मैं पढ़ाऊंगा आप लोगों को, उसमें सब चीज़ें मिल जाएगा आप लोगों को, दर्रा भी, पहाड़ भी, हर चीज़ वो काम आएगा, है ना। एक दो नंबर उससे इंक्रीज हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। आगे आ जाइए, यहाँ लिख रहा है क्या कि विशाल जो समतल भूभाग है, है ना, वो इसकी औसत ऊंचाई देखा जाएगा या गहराई देखा जाए तो 660 मीटर है। अब अरावली पर्वत के अरावली पर्वत इस प्रकार के विभाजक का काम करती है। विभाजक के क्या बोल रहा है मतलब, अब ध्यान से देखिएगा तो भारत के ये ऊपर साइड में यहाँ एक बगल में है तिब्बत की पठारी, और यहाँ तिब्बत की पठारी में एक झील है, झील के नाम है मानसरोवर झील। यहाँ से एक नदी निकलती है, इस नदी के नाम है सिंधु, ऐसे पाकिस्तान में होते हुए जाके अरब सागर में गिर जाती है। यहीं से एक नदी निकलती है, इसके बगल में एक नीचे से नदी निकलती है, उस नदी का नाम है सतलज नदी। और ये सतलज नदी जो है कहाँ से आ रही है, सतलज जो है ऐसे सीधे सीधे होते हुए आगे मिल जा रही है किसमें, सिंधु में, यानी मुख्य नदी होगी सिंधु, ठीक है। अब इसी के नीचे बगल से जो कि गंगोत्री ग्लेशियर, वहाँ से निकलती है गंगा नदी, और गंगा नदी ऐसे आ रही आ रही है लेकिन मुड़ जा रही है, क्या आ रही है, मुड़ जा रही है। मुड़ के ऐसे चला गया उत्तर प्रदेश बिहार से होते हुए बंगाल खाड़ी में जाके गिर गई। मुड़ क्यों गई? क्योंकि यहीं पर था ये अरावली पर्वत। अरावली पर्वत क्या किया, अरावली पर्वत यहाँ उठा होने के कारण ये मुड़ गया, नहीं तो गंगा भी तो इधर जा रहा था, और ये अरावली पर्वत की वजह से क्या ये मुड़ गया। अब ये क्या है ना कि वही कह रहा है कि सिंधु को और गंगा को एक जल विभाजक के रूप में ये बन रहा है, कौन, ये अरावली पर्वत। क्यों जल विभाजक मतलब रहा है ये दोनों गुड़ा का बांट दे रहा है कि तू है ना भाग और तू है ना भाग, ठीक है, दोनों गुड़ा का बांट दिया, तो इसी को बोला जाता है जल विभाजक, ठीक है। अरावली पर्वत एक तरह से क्या है, जल विभाजक के काम कर रही है।
आगे जी और क्या लिखा हुआ है, अब भारत के दक्षिण का पठारी भाग क्षेत्र, उत्तर पूर्वी में पश्चिम की कई पहाड़ियाँ, औसत ऊंचाई 500 से लेकर 700 मीटर तक, यानी दक्षिण में बहुत सारे पठारी भाग है, वो सब पढ़ा जाएगा। नर्मदा नदी संपूर्ण पठारी भाग को दो भागों में बांटती है। नर्मदा नदी कहाँ है, तो इसको ध्यान से देखिए, ये हो गया भारत का हिस्सा। इसके बीचों बीच में यहाँ है एक पहाड़ी, इस पहाड़ी के नाम है कौन सा, विंध्याचल की पहाड़ी। इसके नीचे एक पहाड़ी है, इस पहाड़ी का नाम है कौन सी, तो, तो सतपुड़ा पर्वत। उसके नीचे एक और पहाड़ी, उस पहाड़ी का नाम है तो अजंता पर्वत। इस पहाड़, इसके बगल में एक पहाड़ी, इस पहाड़ी का नाम है कौन सा, तो मैकाले पर्वत, या इसी को बोला जाता है, है ना, ये आ, कौन सा पहाड़ी बोला जाएगा, मैकाले या अमरकंटक की पहाड़ी बोला जा सकता है। इसके बीच में से एक नदी निकलती है, इस नदी का नाम है नर्मदा नदी, जो कि अरब सागर में गिरती है। इसके बीच से एक नदी निकलती है, जिस नदी का नाम है कौन सी, ताप्ती नदी, ठीक है। यहाँ से एक नदी निकलती है जिस मैकाले पर्वत से, यानी अमरकंटक की पहाड़ी से, जो ऊपर जाती है सोन नदी। यहीं से इधर निकलती जाती है महानदी, ठीक है। और यहीं से जो इधर आ रही थी नर्मदा नदी। अब ये नर्मदा नदी है ना, ऊपर में उत्तर भारत और नीचे में दक्षिण भारत, दो भागों में बांट दी, यही बताने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि नर्मदा और ताप्ती दो नदियां जो है ना, ये संकीर्ण कछारी मैदानों का निर्माण कराती है और ये दोनों नदियां भ्रंश घाटी से होकर बहती है। भ्रंश घाटी मतलब क्या, ये जो जो अभी पहाड़ बना है विंध्याचल पर्वत और ये जो है सतपुड़ा पर्वत, इस सतपुड़ा पर्वत के असल इन लोगों का निर्माण कैसे हुआ, बीच वाला जमनिया धंस गया, धंस गया तो जब मान के चलिए सीधा सीधा सब पहाड़ था, टोटली पहाड़ था, बीच में जमीन धंस गया तो क्या हो गया कि ये उठा दिखने लगा। मान के चलिए पूरा बराबर था, तो जब जमीन बीच में धंस जाएगा तो ये उठा हुआ दिखेगा और ये भी उठा हुआ दिखेगा, दिखेगा कि नहीं दिखेगा। तो इस तरह ये भ्रंश पर्वत भी कहा जाता है इन लोगों को, तो भ्रंश भ्रंशोत पर्वत भी इसको बोल सकते हैं। और इसके बीच में जो धंसी हुई जो जमीन है इसको बोलेंगे भ्रंश घाटी, और यहाँ से जो नदी निकलेगी इसको बोला जाएगा भ्रंश नदियाँ, है ना। वही कह रहा है क्या कि भ्रंश घाटी से होकर ये नदियों बहती है। आगे जी पश्चिम में, पश्चिम साइड में जाएंगे तो पश्चिमी घाट पर्वत सह्याद्री के नाम से जाना जाता है प्रसिद्ध। तो पश्चिमी घाट जो है ना, यानी पश्चिमी घाट इस वाले की बात कर रही है, पश्चिमी घाट की बात कर रही है, इसका नाम क्या है, तो सह्याद्री नाम है, ठीक है, सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। यहाँ तीन प्रमुख दर्रे हैं, थाल घाट, भोर घाट और पाल घाट, है ना। यहाँ पर ऊपर में थाल घाट, भोर घाट और नीचे में है पाल घाट, ठीक है, याद रखिएगा। ये है हम लोग का भारत का, ठीक है। तो इस तरह है, तो थाल घाट, भोर घाट और पाल घाट, ये तीन क्या है, दर्रे हैं। किसमें, तो पश्चिमी घाट में। पश्चिमी घाट के एक नाम बताया है सह्याद्री, याद रखिएगा। पश्चिमी घाट का एक और नाम क्या है, तो सह्याद्री है। एक्चुअली में कई बार क्वेश्चन पूछता है कि पश्चिमी घाट को निम्न अन्य नामों से किससे जाना जाता है, तो सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। अब आइए पूर्वी घाट की तरफ। पूर्वी घाट की क्या है, तो कटी छटी कह रहे हैं पूर्वी घाट जो है ना अत्यंत कटी छटी। इसका मतलब क्या है कि ऐसे अगर देखा जाए, ये पूर्वी घाट देखा जाए तो यह इधर जो पहाड़ी ना, इस साइड की पहाड़ी जो है ये पश्चिमी घाट की पहाड़ी पूरी लगातार है, लेकिन यही पूर्वी घाट की पहाड़ी जो है थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी है, मतलब बीच बीच में कट गया है, कट गया। और यहाँ एक पहाड़ी बीच में आके बनती है, उसको बोला जाता है नीलगिरी की पहाड़ी, जिसकी ऊंची चोटी है, नीलगिरी की पहाड़ी की ऊंची चोटी क्या है, दोदा बेटा, क्या है, दोदा बेटा।
अभी कह रहे हैं कि उस साइड जो कटी छटी पहाड़ियाँ है उस कट छट जाने के कारण क्या है, तो महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये नदियाँ क्या की उसको काट दी। मतलब इस साइड में जो पहाड़ था, इस पहाड़ को कटा छटा होने के कारण क्या था, ये पहाड़ ऐसे था, फिर यहाँ पर ऐसे पहाड़ था, फिर यहाँ पर ऐसे पहाड़ था। हुआ क्या कि बीच में से नदी निकली और नदी क्या है, पहाड़ को तोड़ के चली गई, पहाड़ को तोड़ के निकल गई। तो बहुत सारी नदियाँ यहाँ से गुजरने के कारण पूर्वी घाट जो है कटी छटी है, ठीक है। आगे आ जाइए। अब ये कह रहे हैं उड़ीसा में महेंद्रगिरी के नाम से पहाड़ी जान, जाना जाता है। आंध्र प्रदेश में इसको नलामलाई के नाम जाना जाता है, पालकोंडा, वेलिकुंडा। तमिलनाडु में अन्नामलाई के नाम से जाना जाता है। और अन्नामलाई की जो सबसे ऊंची चोटी है ना, इसे याद रखिएगा, अनाई मोड़ी है। कई बार क्वेश्चन पूछता है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो अनाई मोड़ी। कौन सी है? अनाई मोड़ी, अनाई मोड़ी। और ये अनाई मोड़ी जो है किसकी, किसकी चोटी है, कौन सी पहाड़ की चोटी है, तो अन्नामलाई की चोटी है। देखिए चोटी माने क्या होता है, चोटी जैसे लड़की लोग का चोटी होता है ना, वही चोटी, सिंपल समझिए। मतलब वही चोटी क्या है, कहने का मतलब क्या है, चोटी सबसे ऊपर रहता है, है ना। ये पहाड़ जो होता है ना, पहाड़, पहाड़ के सबसे ऊपरी वाला भाग का कह रहा है चोटी, ठीक है, सबसे ऊपरी वाला भाग। तो ये पहाड़ का नाम है अन्नामलाई और चोटिया का नाम है अनाई मोड़ी, ये ऊपर वाले भाग का नाम अनाई मोड़ी, ठीक है। आगे जी, यह क्या कर रहा है, पश्चिम की यह संक, मैदानी संकीर्ण एवं कटा छटा है, जबकि पूर्व में चौड़ी एवं समतल है। मतलब ये मैदानी भाग बता रहा है कि बता रहा है क्या ना कि इस साइड का और इस साइड का मैदानी भाग है ना जो एकदम पतला है, कोई खास मैदानी भाग नहीं है, लेकिन इधर थोड़ा सा चौड़ा मैदानी भाग, इधर क्या है चौड़ा है एरिया और इधर पतला है। और ये भी जो इधर इस साइड में जो है, इधर मैदानी भाग भी है, तो ये थोड़ा ऐसे कटा छटा है, कटा छटा उतना बराबर नहीं है, लेकिन इधर क्या है चौड़ा भाग होने के कारण थोड़ा ज़्यादा दूर तक बराबर देखने के लिए मिल जाता है। बस यही बता रहा है। अब क्या है कि कच्छ के रण मैदानी समुद्री में निक्षेप में उज, उद्गमन से बना हुआ है। कच्छ के रण का मैदान समुद्री निक्षेप के उद्गमन से है ना बना हुआ है, ठीक है। तो क्वेश्चन यही डायरेक्ट यही पूछ देगा, यही स्टेटमेंट उठा के दे देगा कि कच्छ के रण के मैदान समुद्र के डैश के द्वारा बना हुआ है। किसके द्वारा? यह समुद्र के डैश के द्वारा बना हुआ है, तो उद्गमन द्वारा बना हुआ है। याद रखिएगा किसके द्वारा? समुद्र निक्षेपों के उद्गमन द्वारा कच्छ के रण का निर्माण हुआ है। कच्छ के रण आप लोग नहीं जानते हो तो यहाँ ध्यान से देखिए कच्छ के रण किसे कहते हैं। एक्चुअली में कच्छ का रण है का, ये है कच्छ का रण, ठीक है। और ये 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 हो गया खंबात, ये होता है कच्छ के रण और ये हो गया खंबात, और इसको बोला जाता है खंबात की खाड़ी, ठीक है। अब ये कच्छ के रण जो है ना, ये कह रहे हैं कच्छ के रण जो है, ये कच्छ का रण, इसका निर्माण जो है ना समुद्र के निक्षेप यानी समुद्र के लहरें ये पानी यहाँ पहुँच रही है, इसके निक्षेप द्वारा इस एरिया का निर्माण हुआ है। यानी उस समुद्र के जो लहरें हैं उस एरिया में पहुँच रही हैं और पहुँचने से इसे मैदानी भाग का एक तरह से बना दी, मैदानी भाग तो नहीं है, ठीक है, एक कच्छ के रण के तैयार कर दी, एक एरिया बना दी, एक फील्ड बना दी, उस फील्ड को कच्छ का रण कहा जाता है, जो जो समुद्रों के निक्षेप से उद्गमन से हुआ, निक्षेप द्वारा ये उद्गमन से तैयार हुआ है। नेक्स्ट आ जाइए यहाँ पे जी। अब यहाँ देखेंगे तो लिखा हुआ है कि दूसरी ओर इसकी ढाल की ऊंचाई जो है 120 से लेकर 150 तक, किसकी बात कर रहा है, मैदानी भाग की बात कर रहा है।
मैदानी भाग की बात कर, आगे आ जाइए। अब क्या लिख रहा है, कह रहा है क्या कि भौतिक विभाग के हिसाब से भारत को छह भागों में बांटा गया। कितने भागों में? छह भागों में बांटा गया। सबसे पहले नंबर भाग को बोला जाता है हिमालय की पर्वत श्रेणी, उत्तर का विशाल मैदान, दक्षिण का पठार, तटीय मैदान, मरुस्थलीय भारत का मरुस्थल और द्वीप समूह। इस छह को एक एक करके समझेगा भारत के। अब क्वेश्चन यहीं से दे दे, भौतिक स्वरूप, भौतिक आधार के, भौतिक के संरचना के आधार पर भारत को निम्न में से कितने भागों में बांटा गया? तो छह भागों में बांटा गया, याद रखिएगा S C R T Bihar board के अनुसार। बस इतना बात याद रखिएगा। आगे जी, हिमालय पर्वत श्रेणी को समझते हैं। हिमालय पर्वत श्रेणी क्या है? तो हिमालय पर्वत श्रेणी के सब बताई दिए कि ये क्या है, नवीन। अब यहाँ देखिए ध्यान से देखिएगा, भूगर्भीय रूप से नवीन, यानी भूगर्भ मतलब होता है कि पायदा लिया है, पायदा के हिसाब से अभी नया है यानी बच्चा है। और बनावट के हिसाब से क्या है, तो वलित पर्वत है, मुर्दार, क्योंकि ऐसे जाकर मुड़ गया तो क्या है, मुर्दार पर्वत है। तो बनावट के हिसाब से जो हिमालय पर्वत है मुर्दार पर्वत है। अब भूगर्भीय के हिसाब से यानी गर्भ में से निकला है तो अभी बच्चा है ये। कौन? हिमालय पर्वत नवीन है, नया है, समझ रहे ना, नया पर्वत। क्वेश्चन पूछता है सबसे नवीन पर्वत हिमालय पर्वत, और सबसे पुरानी पर्वत अरावली पर्वत, याद रखिएगा, ठीक है। अब समझ गए दोनों बात। अब आ गया जी, सिंधु और ब्रह्मपुत्र के बीच में स्थित 2500 किलोमीटर की लंबाई में अर्ध चाप के रूप में फैली हुई है, यानी कि जो सिंधु नदी था यहाँ से निकला और ये ब्रह्मपुत्र नदी है, इसके बीच में फैला हुआ है कौन से, हिमालय पर्वत। ये अर्ध चाप मतलब होता है कि ये आधा चाप की तरह से, चांद की तरह, ठीक है यह। और इसके बीच में जो इतनी दूरी जो फैली हुई है, उस किलोमीटर में अगर देखा गया तो कितना था, 2500 किलोमीटर। नहीं याद होगा ना तो बता रहा हूँ मैं, यहीं से वो निकलता है कौन सी, गंगा नदी। गंगा नदी निक-, निकल के ऐसे घूमते हुए जाकर बंगाल खाड़ी में गिरती है। इसकी जो लंबाई है ना 2525 किलोमीटर है। अब दोनों याद हो जाएगा, या तो हिमालय पर्वत याद रखिएगा 2525 किलोमीटर फैला है सिंधु से लेकर ब्रह्मपुत्र तक, या तो गंगा नदी 2525 किलोमीटर, दोनों उतना ही हो गया, ठीक है। क्षेत्रफल लेकिन देखेंगे, ये तो 2500 किलोमीटर यहाँ से यहाँ चल के जाइएगा तो क्षेत्रफल मतलब होता है पूरी एरिया, पूरा एरिया, ठीक है। लंबाई गुना चौड़ाई जब निकलेगा तो क्षेत्रफल निकल जाता है। तो क्षेत्रफल जब देखेंगे तो 5 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। कितना वर्ग किलोमीटर भैया? तो 5 लाख वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है। अब इसकी चौड़ाई देखते हैं, चौड़ाई जो है कश्मीर में है ना 500 किलोमीटर है और वही अरुणाचल प्रदेश में 160 है। इसका मतलब क्या हुआ है, ऐसे आया हुआ है, ऐसे आया हुआ है, ऐसे आया हुआ है, फिर ऐसे आया हुआ है, ठीक है, ऐसे हिमालय पर्वत। मतलब इधर जो है ना इस एरिया में, इस एरिया में चौड़ाई बहुत ज़्यादा है हिमालय पर्वत, इस एरिया में क्या है, और धीरे धीरे होते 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 क्या हो गया, पतला होते गया, समझ रहे ना। इस एरिया में क्या हो गया, चौड़ाई ज़्यादा हो गया, कहाँ पे, कश्मीर वगैरह साइड में, और वही अरुणाचल प्रदेश की तरफ बढ़ रहा है तो इसकी चौड़ाई क्या हो रही है, कम होते जा रही है, कम होते जा रही है। चौड़ाई कश्मीर साइड में 500 किलोमीटर यानी 500 किलोमीटर है, और वही अरुणाचल प्रदेश में 150 यानी 160 किलोमीटर के आसपास में। सबसे उत्तरी भाग को क्या बोला जाता है, महान आंतरिक हिमालय या हिमाद्री कहा जाता है। सबसे उत्तरी भाग को क्या बोला जाता है, महान हिमालय, आंतरिक हिमालय या हिमाद्री कहा जाता है। उत्तरी भाग को यानी कि पहला हिमालय जो पर्वत है उसको बोला जाएगा महान हिमालय, आंतरिक हिमालय या हिमाद्री बोला जाएगा। जैसे मान के चलिए ये हो गया महान आंतरिक और हिमाद्री हिमालय, क्या हो गया ये महान आंतरिक और हिमाद्री हिमालय, महान हिमालय बोलिएगा, आंतरिक बोलिएगा या हिमाद्री, एक ही नाम है। इसी को ग्रेट हिमालय भी बोला जाता है, याद रखिएगा। इसी को बृहद हिमालय भी बोला जाता है। 5 नाम बता दिए, याद रखिएगा।
अब ये इसकी औसत ऊंचाई ऑन एवरेज माना जाएगा तो इकसठ सौ किलोमीटर, यानी कि औसत मतलब होता है कि उसी के आसपास होगा, उससे बहुत बड़ा भी हो सकता है, उससे हल्का सा छोटा भी हो सकता है। अब यहाँ देखेंगे तो सबसे ऊंची जो चोटी है माउंट एवरेस्ट एक नंबर पर, के टू दो नंबर पर आठ हज़ार छः सौ ग्यारह, जैसे शुरू में ही बोला। कंचनजंगा भारत की है ना, भारत में वर्तमान में ये है, दोनों भारत का ही है, लेकिन अभी के टू पर क्या है ना कि पाकिस्तान खा गया, कब्जा कर लिया है। कैसे कब्जा किया इसको मैं बता रहा हूँ, यहाँ समझिए। एक्चुअली में क्या है ना कि ये के टू हम लोग जो है ना यहाँ पर है, ये पहाड़ ऐसे गया तो ये है के टू, क्या है के टू, काराकोरम, ठीक है। अब के टू जो है ना ये पहाड़, इसको इस इतना जो एरिया का है, पूरे इतने एरिया को पाकिस्तान जो है खा गया। क्या किया पाकिस्तान, इसको खा गया। और हाल ही फिलहाल में घटना देखने के लिए मिला, पाकिस्तान इस एरिया का कब्जा कर लिया था, लेकिन अब वर्तमान में ये एरिया जो है ना अब फिर से भारत में मिलना चाहता है, क्योंकि भारत को देख रहा है कि कितना तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, इसीलिए भारत में ये मिलना चाहता है, ठीक है। तो जो इस एरिया जो है ना, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, इस एरिया को बोला जाता है पी ओ के, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर। और इस, इस एरिया में कुछ कुछ क्षेत्र को अपना स्वतंत्र हो चुका है, जो ना पाकिस्तान में है ना हिंदुस्तान में, उसको बोला जाता है स्वतंत्र कश्मीर या आज़ाद कश्मीर। और आज़ाद कश्मीर ने अपने एक नया राजधानी भी बना लिया, उसका नाम है, राजधानी का नाम मुजफ्फराबाद। याद रखिए, क्वेश्चन पूछ सकता है कि आज़ाद कश्मीर का राजधानी मुजफ्फराबाद, जो कि पी ओ के वाला एरिया में आता है। अब इसी एरिया में के टू है, जो कि भारत का है, लेकिन वर्तमान में कब्जा किसका है, पाकिस्तान का कब्जा है। तो पूछेगा भारत का सबसे ऊंचा चोटी तो के टू, जिसकी ऊंचाई आठ हज़ार छः सौ ग्यारह। लेकिन पूछेगा भारत में यानी वर्तमान में अभी भी है सबसे ऊंची चोटी तो कंचनजंगा, जो कि सिक्किम में, कहाँ है, सिक्किम में, इस साइड में ये है सिक्किम और ये, ये यहीं से गुजरी हुई है, मतलब ये सिक्किम जो हो गया ना, मान के चलिए सिक्किम हो गया, मतलब यहाँ से जो हिमालय पर्वत गुजरा हुआ है, तो यहाँ पर जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है कंचनजंगा, जो भारत में वर्तमान में सबसे ऊंची चोटी है, आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे किलोमीटर सॉरी मीटर की ऊंची है, यानी कि लगभग आठ साढ़े आठ किलोमीटर की ऊंचाई है। उसके बाद मकालू है जो कि नेपाल में, देन उसके बाद धौलागिरी, नंदा देवी, अन्नपूर्णा, कामेट, नामचा बरवा और उसके बाद गुरुला माधवा, ये सब पहाड़ियाँ है, ठीक है। अब नीचे जी यहाँ लिखिए, कह रहा है कि जास्कर जो है ना, जास्कर पर्वत श्रेणी महान हिमालय का ही एक श्रेणी है। अब ये जास्कर श्रेणी एक, इसको देखा जाएगा ना तो थोड़ा सा बेहतर तरीके समझ आएगा। नीचे बता रहा हूँ, इसमें बता रहा हूँ, अभी रुक जाइए, इसको समझिए, बस इतना समझिए कि जास्कर जो है ना किसका हिस्सा है, महान हिमालय का हिस्सा है। जास्कर के उत्तर में है लद्दाख श्रेणी, उसके उत्तर में है काराकोरम श्रेणी, ठीक है, इसको ट्रांस हिमालय कहा जाता है। केटू वहीं पर है, संसार का दूसरा सबसे ऊंचा चोटी है। गाडविन ऑस्टिन और गौरी नंदा के नाम से भी जाना जाता है। केटू का क्या नाम है, केटू का नाम है गाडविन ऑस्टिन और गौरी नंदा भी नाम है, ठीक है। अब इसको समझिए, यहाँ आइए, क्या बताने की कोशिश कर रहा था, क्या कह रहा है कि यहाँ से शुरू हुआ हिमालय पर्वत, क्या शुरू हुआ, ये हो गया हिमालय पर्वत, ये हो गया हिमालय पर्वत, ये तीन तरह के हिमालय पर्वत है। एक का नाम है ये महान हिमालय या हिमाद्री हिमालय, या इसी को आंतरिक हिमालय, इसी को बृहद हिमालय, इसी को ग्रेट हिमालय, सब इसी का नाम है, ठीक है। उसके नीचे आएगा मध्य हिमालय, उसके नीचे आएगा कौन सा, शिवालिक। अब इसको पहले समझते हैं महान हिमालय को। महान हिमालय ये गया, एक्चुअली में क्या है कि महान हिमालय से भी ऊपर में पहाड़ी है। क्या है? ऊपर में पहाड़ी है, इससे ऊपर भी पहाड़ी है। इस पहाड़ी का नाम है के, इसका पहाड़ी क्या नाम है? काराकोरम, लद्दाख, जास्कर। क्या नाम है? काराकोरम, लद्दाख और जास्कर। तो इसका नाम है काराकोरम, इसका नाम है लद्दाख, इसका नाम है जास्कर। क्या कह रहा था कि जास्कर जो है ना, ये महान हिमालय का हिस्सा है। थोड़ी सी देखिएगा ध्यान से, तो ये जास्कर क्या हो रहा है? महान हिमालय का हिस्सा लग रहा है, लग रहा है कि नहीं लग रहा है? तो कह रहा है कि जो ये जास्कर जो है ना, महान हिमालय का हिस्सा है। इससे जास्कर से उत्तर की तरफ बढ़िए, ऊपर में नॉर्थ, देखिए हमेशा नॉर्थ ऊपर में रहता है, उत्तर की तरफ बढ़िएगा तो कौन मिलेगा? लद्दाख। लद्दाख से भी उत्तर जाइएगा तो क्या मिलेगा? काराकोरम। ये सब क्या कहलाता है? ट्रांस हिमालय कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? ये हो गया ट्रांस, ये हो गया, ये हो गया, सब ट्रांस हो गया। और यहाँ से जो शुरू हुआ कौन सा? ये हो गया बृहद हिमालय या महान हिमालय। उसके नीचे जो हिमालय है ना, उसके नीचे जो हिमालय है, उसके नीचे, उसके नीचे जो ये हिमालय, इसका नाम है कौन सा? मध्य हिमालय। और मध्य हिमालय के पास में भी एक पहाड़ी है, एक और पहाड़ी है, ये कहा था, ये तो काराकोरम, ये लद्दाख, और ये है क्या? जास्कर है। क्या है? जास्कर। उसके नीचे एक और पहाड़ी, उसका नाम है पीर पंजाल। क्या नाम है? पीर पंजाल। और ऐसा आगे बताऊंगा अभी, उसी में मिलेगा आपको। पीर पंजाल जो है मध्य हिमालय, इस मध्य हिमालय का हिस्सा है। और जास्कर जो है किसका हिस्सा है? महान हिमालय का हिस्सा है। और ये चारों चारों पर्वत को क्या बोला जाता है? ट्रांस हिमालय कहा जाता है, यानी हिमालय से पहले का हिमालय, हिमालय से पहले का भी पहाड़। ठीक है, समझ आ गया आप लोग को? यही बताने की कोशिश कर रहा था। दूसरी क्या बता रहा था यहाँ पर, दूसरी बता रहा था कि जो काराकोरम है ना, काराकोरम, इसकी जो सबसे ऊंची चोटी, इसका नाम है के टू, इसी का नाम है गॉडविन ऑस्टिन, इसी का नाम है गौरी नंदा, यानी के टू, गॉडविन ऑस्टिन, गौरी नंदा सब एक ही पहाड़ का नाम है, जिसकी ऊंचाई थी 8611 मीटर। ठीक है, आगे जी। अब ये यहाँ से ये तो समझ गए बृहद, अब देखते हैं बीच वाले के मध्य हिमालय देखते हैं। मध्य हिमालय के देखते हैं क्या है मध्य हिमालय, कहाँ है? मध्य हिमालय को बोलते हैं लघु हिमालय या मध्य हिमालय भी कहा जाता है। इसकी ऊंचाई कितनी है? 1800 से लेकर लगभग पैंतालीस सौ, पैंतालीस सौ मीटर के बीच में आएगी। देखिए 4500, और वो महान हिमालय कितना था? तो इकसठ सौ मीटर इसकी ऊंचाई थी। अब इसकी औसत जो चौड़ाई देखेंगे, चौड़ाई, तो इसकी चौड़ाई जो है 50 किलोमीटर है इसकी औसत चौड़ाई, उससे ज़्यादा नहीं। 3 से 4 महीने यहाँ पर बर्फ़ जमा रहता है। अब अभी जैसे देखिए कश्मीर का पीर पंजाल श्रेणी इसी भाग का हिस्सा है। अभी जस्ट बताया कि नहीं कि पीर पंजाल किसका हिस्सा है, तो मध्य हिमालय का हिस्सा है। यहाँ पर कश्मीर की घाटी, शिमला, मसूरी, नैनीताल, दार्जिलिंग आदि है, ये सब आदि जगह। सदाबहार वनों यहाँ पर ढके हुए हैं, यानी इस क्षेत्र में सदाबहार वन पाए जाते हैं। कुछ घास के भी मैदान पाए जाते हैं। कश्मीर में मर्ग जैसे कि गुलमर्ग, खिलन मर्ग और सोनमर्ग जो है इसे कहते हैं। तो इस एरिया में कश्मीर में क्या है, मर्ग है। मर्ग मतलब घास के मैदान। याद रखिएगा कश्मीर के जो घास के मैदान है ना, उसको क्या कहा जाता है, मर्ग कहा जाता है। क्या कहा जाता है, मर्ग कहा जाता है। जैसे इसका नाम है कश्मीर में, इसका नाम है क्या, गुलमर्ग, खिलन मर्ग और सोनमर्ग। ठीक है, क्या कहा जाता है, गुलमर्ग, खिलन मर्ग और सोनमर्ग कहा जाता है। नेक्स्ट उसमें आज, आज उसके बाद जी इस बात को एकदम पूरी डिटेल्स याद रखिएगा, इतना डीप से पढ़िएगा ना तब जाके बेहतर चीज़ें समझ आएगी। हिमालय की सबसे दक्षिण, सबसे दक्षिण देखा जाएगा, यानी हिमालय के दक्षिण मतलब क्या होता है कि देखिए ऊपर क्या होता है उत्तर और नीचे क्या होता है दक्षिण, यानी अब सबसे दक्षिणी का है, यानी पहले तो बृहद हिमालय, मध्य हिमालय, अब कह रहा है नीचे वाला दक्षिणी वाला। ये दक्षिणी हिमालय का नाम है बाहरी हिमालय, उप हिमालय, शिवालिक हिमालय। अब कभी कभी क्या होता है ना कि लोग कंफ्यूजन पड़ जाता है, ये तीन को अगर हिमालय पर्वत बटा हुआ है तो लोग क्या कहते हैं, इसको बोलते हैं बाहरी हिमालय, क्या बोलते हैं बाहरी हिमालय, और इसको बोलते हैं आंतरिक हिमालय। ऐसा क्यों कन्फ्यूजन होता है? क्योंकि लोग उल्टा दिखते हैं। अब ध्यान समझिए, आप घर में इंटर कर रहे हैं, घर में इंटर कर रहे हैं तो सबसे बाहर में कौन दिख रहा है आपको? जैसे मान के चलिए भारत हमारा घर हो गया, हम लोग भारत की तरफ से झाँक कर रहे हैं तो सबसे बाहर में कौन बैठा है? जैसे मान के चलिए पूरा घर है, इस घर में सबसे बाहर में यहाँ किनारे पे कौन बैठा है? तो ये है शिवालिक। तो इसको क्या बोलेंगे, अं-, अंदर में है कि बाहर में? ये सबसे बाहर में। बीच में ही घर में कौन बैठा हुआ है? तो ये है मध्य हिमालय। और सबसे पीछे यानी अंदर में छुपा कौन बैठा है? तो बैठा हुआ कौन? आंतरिक हिमालय। इसीलिए बोला जाता है इसको आंतरिक हिमालय, इसको बोला जाता है मध्य हिमालय, और इसको बोला जाता है बाहरी हिमालय यानी बाह्य हिमालय, है कि नहीं है? इसीलिए इसको बाहरी हिमालय लिखा हुआ है। घर के तरफ में सबसे बाहर में यही नहीं बैठा है, दुआरी पर बैठा हुआ यही। वही बात है कि हिमालय पर्वत सबसे दक्षिण वाला जो है उसको बाहरी हिमालय बोला जाता है, उसके बीच वाले को मध्य हिमालय, और सबसे ऊपर वाले हिमालय को क्या बोलेंगे? बृहद हिमालय, महान हिमालय, जो भी है। तो बाहरी हिमालय, उप हिमालय और शिवालिक, ये तीन गो नाम है किसका? तो सबसे बाहरी हिमालय यानी कि छोटका हिमालय को, जो एकदम नीचे में है, दक्षिण साइड में। अब इसको, इसकी हिमालय की सबसे निचली श्रृंखला है, ठीक है। पश्चिम में पोतवार पठार से प्रारंभ होकर, और यानी पश्चिम इस साइड में पश्चिम से पोतवार पठार से प्रारंभ होकर पूरब में तीस्ता नदी तक, यानी पोटवार टू तीस्ता, याद रखिए पोतवार टू तीस्ता, पोतवार टू तीस्ता गई भी कौन? ये शिवालिक, शिवालिक या बाहरी हिमालय या उप हिमालय। ये शिवालिक के जो विस्तार है कहाँ से कहाँ तक है? पोतवार टू तीस्ता नदी तक, पोतवार टू तीस्ता नदी तक फैली हुई है। नेक्स्ट आ जाइए। अब यहाँ घाटियाँ है, क्या है? उधर मध्य हिमालय के बीच में क्या थी? तो घास के मैदान था, ठीक है, क्या घास का मैदान था जिसको मर्ग बोला गया, कश्मीर में मर्ग बोला गया कि। और यहाँ जो है क्या है, तो यहाँ पर जो है दून है, घाटी है। इन घाटियों को क्या कहा जाता है? दून या द्वार कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दून या द्वार। जैसे देहरादून, कोटली दून, पाटली दून, बुटवाल, कांगड़ा घाटी, अलीपुर द्वार, ठीक है। तो अलीपुर द्वार है, ये दून दून है, ये सब क्या है? घाटी है। देखिए घाटी मतलब क्या होता है ना, दो पहाड़ों के बीच की जगह को, पहाड़ों के बीच की जो जगह होता है ना, इसको घाटी बोला जाता है, ठीक है। तो घाटियाँ हैं कहाँ पे? तो इन शिवालिकों के क्षेत्र में, जो इन शिवालिक पहाड़ियाँ जो है इसके मध्य में घाटियाँ मिलती है, जिनको दून या द्वार कहा जाता है। जैसे देहरादून, कोटली दून, पाटली दून, और द्वार देखेंगे तो अलीपुर द्वार, ये सब है। अब ये शिवालिक का हिस्सा ही पश्चिमी चंपारण में आया हुआ है। एक्चुअली में क्या है ना कि पश्चिमी चंपारण अगर देखा जाए, यानी बिहार अपना देखा जाए, बिहार, ठीक है, तो बिहार देखा जाए तो ये यहाँ महान हिमालय, मध्य हिमालय और शिवालिक ऐसे गुजरा हुआ है। तो शिवालिक का थोड़ा बहुत हिस्सा इस एरिया में देखने के लिए मिल जाता है, जिसका नाम है सोमेश्वर की पहाड़ी। क्या नाम है? सोमेश्वर की पहाड़ी। देख सकते हैं यहाँ लिखा सोमेश्वर की पहाड़ी है, जिसकी ऊंचाई जो है आठ सौ छप्पन किलो, ऊंचाई नहीं मतलब आठ सौ छप्पन किलोमीटर तक फैला हुआ है। मतलब क्या है, ये जो आठ सौ छप्पन किलोमीटर का विस्तार है, मतलब एक सेकेंड,
जिनके खुद के दम पर वजूद होते हैं, वो बिना सपोर्ट।
के भी मजबूत होते हैं।
एक सेकंड रुकिएगा,
होते हैं।
यहाँ पे समझते लो आगे, ठीक है। जो बिहार की बता रहा था कि सोमेश्वर की पहाड़ी है, आठ सौ छप्पन किलोमीटर तक ये फैली हुई इसका विस्तार है, जो शिवालिक का हिस्सा है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं लोग, ये जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये यहाँ देखिएगा तो एक क्वेश्चन एक पूछा हुआ था बीपीएससी में आप लोगों के एग्जाम में कि जो सिंधु और सतलज के बीच की जो हिमालय है उसको बोला जाता है पंजाब हिमालय या उसी को कश्मीर हिमालय बोला जाता है। दोनों नाम दे दिया था, इसी में भारी कन्फ्यूजन हो गया था बहुत सारे लोगों को। तो याद रखिएगा पंजाब का हिमालय और कश्मीर हिमालय दोनों हिमालय बोला जाता है। उसके बाद उसका सतलुज और काली के बीच में जो हिमालय है उसको बोला जाता है हिमाचल हिमालय या कुमायूं हिमालय। काली और तीस्ता के बीच में जो होता है नेपाल हिमालय। तीस्ता और दिहांग के बीच में जो है असम हिमालय। अब ये क्या है इसको थोड़ी समझ लेते हैं। हिमालय मान के चलिए ऐसे तीन भाग है, तीन भाग में बटा हुआ है, बृहद हिमालय, मध्य हिमालय और शिवालिक। लेकिन इसको क्या किया गया, इसको नदी के हिसाब से बांट के पढ़ा गया। कैसे, यहाँ से एक नदी निकली है जिसको बोला है सिंधु नदी, ठीक है, सिंधु नदी निकला हुआ है। उसके बाद यहीं से एक नदी निकला है जिसका नाम है सतलज नदी, तो ऐसे आया हुआ है, ठीक है। उसके बाद से जो, उसके बाद एक और नदी निकली हुई यहाँ से, कौन सी नदी, तो काली नदी। कौन सी नदी, काली नदी। तो कौन सी नदी हुई, काली नदी होगी। ये सतलज होगी और ये सिंधु हो गया। उसके बाद यहाँ से निकला एक कौन सी नदी, तो तीस्ता नदी। तीस्ता नदी के बाद यहाँ से एक नदी जो है ये से ब्रह्मपुत्र नदी जो आई है, जो कि ब्रह्मपुत्र नदी है। अब इसको क्या किया गया, इस बीच के आधार पर बांट के बोला गया कि इतना दूर के जो हिमालय पर्वत है, ये तीनों हिमालय पर्वत को, इस इतने बीच के हिमालय को बोला गया पंजाब हिमालय या इसको बोला गया कश्मीर हिमालय। क्या बोला गया, पंजाब हिमालय या कश्मीर हिमालय। इतने दूर के जो हिमालय पर्वत है इसको बोला गया हिमाचल हिमालय या कुमायूं हिमालय। क्या बोला गया, हिमाचल हिमालय या कुमायूं हिमालय। मोस्टली कुमायूं नाम बहुत ज़्यादा फेमस है और इसका पंजाब हिमालय ज़्यादा फेमस है, तो पंजाब हिमालय याद रखिएगा, इसी को कश्मीर हिमालय बोलते हैं और इसको कुमायूं हिमालय या हिमाचल हिमालय बोला जाता है। देखिए जब बुक में दिया तो हंड्रेड परसेंट यही मानेगा, ना मानने के सवाल ही नहीं है, क्योंकि इस पर चैलेंज हो जाएगा अगर अगर गलत आंसर मानेगा तो, ठीक है। अब यहाँ इसके बीच के जो है, यानी कि काली और तीस्ता नदी के बीच में का जो हिमालय क्षेत्र है उसको बोला जाता है नेपाल हिमालय। क्या बोला जाता है, नेपाल हिमालय। तीस्ता और ब्रह्मपुत्र के बीच की जो हिमालय पर्वत है उस हिमालय को बोला जाता है असम हिमालय। क्या बोला जाता है, असम हिमालय, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। इस तरह हिमालय के बाट को पढ़ा जाता है। नेक्स्ट आ जाइए, पूर्वांचल के पहाड़ी आपको शुरू में ही बता दी कि पूर्वांचल की पहाड़ी कौन सी। अब उत्तर के विशाल मैदान को देखते हैं, वो कि उत्तर का विशाल मैदान कौन कौन सा है। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा जो मैदानी भाग बनती है उसको गंगा मैदान कहा जाता है, जो भारत के ही नहीं बल्कि विश्व का सबसे उपजाऊ मैदान में से एक है। याद रखिएगा विश्व की सबसे मैदानी उपजाऊ कौन सी है, तो भारत की मैदान है जो विश्व की सबसे मैदानी उपजाऊ में से एक है। नेक्स्ट, अब इसके कारण कि सात लाख वर्ग किलोमीटर में ये क्षेत्रफल में फैला हुआ है। कितने लाख किलोमीटर में, सात लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी लंबाई चौबीस सौ किलोमीटर और पंद्रह सौ से लेकर पाँच सौ इसकी चौड़ाई है, यानी पंद्रह सौ बोल रहा हूँ, डेढ़ सौ, यानी कि सेम हिमालय जो है ना, हिमालय कितना था, पच्चीस सौ किलोमीटर एरिया में फैला हुआ था, तो उतना ही एरिया ये भी हो गया, लगभग चौबीस सौ किलोमीटर, थोड़ा सा कम हो गया। और वो भी पाँच सौ से लेकर डेढ़ सौ चौड़ा था, तो ये भी उतना ही हो गया। मतलब जितना जिस तरह हिमालय की चौड़ाई उसी तरह इसकी भी चौड़ाई, जिस तरह उसकी लंबाई उस तरह इसकी लंबाई, सेम थोड़ा सा अंतर है। उस, उसमें पच्चीस सौ किलोमीटर लिखा था, उसमें यहाँ डेढ़ सौ से लेकर एक सौ पाँच सौ किलोमीटर लिखा था, बस अंतर इतनी है। आगे जी, अब यहाँ का रहेगा कि समुद्र तल से 240 किलोमीटर अधिक ऊंचा नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है। जो मैदानी भाग है ना वो समुद्र तल से कितना ऊंचा है, तो समुद्र तल से जैसे मान के चलिए समुद्र के समुद्र तल से हल्का सा ऊंचा है, उसके बाद ये हिमालय पर्वत आगे ऐसे है पूरा, ऐसे हम लोग का नहीं, जो मैदानी भाग का है ना समुद्र तल से 240 मीटर से ज़्यादा ऊंचा नहीं है। नेक्स्ट, अब इसको बांटा गया अलग अलग भागों में। उस विशाल मैदान के मोटे तौर पर चार उपभाग है। क्या है, चार भाग बांटा गया है। पहले भाग बांटा गया सिंधु की सहायक नदी द्वारा पश्चिमी के मैदान और पंजाब मैदान। तो पश्चिम के मैदान या पंजाब मैदान एक ही हुआ जो सिंधु की सहायक नदी द्वारा बना है। अब ये सिंधु की सहायक नदी कौन सी है, तो एक्चुअली में क्या है ना कि सिंधु नदी जो निकली है मानसरोवर झील से ऐसे सिंधु नदी निकले है, उसके बाद निकला सतलज नदी निकला है, यहीं से झेलम निकला है, रावी निकला है, है ना, तिस्ता निकला है, ब्यास निकला है। तो बहुत सारी नदियाँ हैं, झेलम, रावी, चिनाब, तिस्ता, ब्यास, सतलज, ये सारी नदियाँ किस किससे मिलती है, सारी सारी एक नदी मिलती है, ये सिंधु नदी से मिलती है, और ये सब नदियाँ जाती है पाकिस्तान में, ठीक है। तो उन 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 एरियाओं में जो कि जो मैदानी भाग का निर्माण होता है उसे हम लोग पंजाब के हिमालय बोला जाता है या पश्चिमी पंजाब हिमालय बोल रहा हूँ, पंजाब का मैदान बोला जाता है और पश्चिमी मैदान बोला जाता है, दोनों में से कुछ एक बोल सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ लिखा है कि दोआब बनता है। देखिए दोआब मतलब होता है ना दो नदियों के बीच की जगह को दोआब बोलते हैं, जैसे ये नदी और ये नदी दोनों आके मिल गया तो इसके बीच के क्षेत्र को बोलेंगे दोआब। क्या बोलेंगे, दोआब। अब यहाँ लिखा है कि दो तरह के दोआब लिखा है, एक के देखिए तो लिखा है है ना बारी दोआब और एक को दिखा है बिष्ट दोआब। तो बारी में याद रखिएगा ब्यास और रावी दोनों मिक्स है, और बिष्ट में याद रखिएगा बी से ब्यास और ईस्ट से सतलुज, तो ब्यास और सतलुज बिष्ट, बारी में ब्यास और रावी ये दोनों मिला हुआ है। अब आ जाइए आगे। अब दूसरा देखिए, दूसरा जो भाग है वो क्या है, राजस्थान का मैदान। पहला भाग था पंजाब का मैदान, दूसरा जो भाग है क्या है, राजस्थान का मैदान है। उसके बाद से उसके बाद नीचे आएंगे तो देखेंगे इसके पूर्वी पूर्वी भाग में कई पहाड़ियाँ स्थित है न, पूर्वी भाग में यहाँ कई पहाड़ियाँ हैं जिन्हें टोर कहते हैं। याद रखिएगा पूर्वी भाग में पहाड़ियाँ हैं, पश्चिमी मैदान के पूर्वी भाग में, पश्चिमी मैदान के पूर्वी भाग का रहा है, ये पश्चिमी मैदान हो गया, इसके पूर्वी हल्का से इधर पूर्वी भाग में कई पहाड़ियाँ हैं जिन्हें क्या कहते हैं, इन पहाड़ियों को टोर कहते हैं। अब टोर दे दे एग्जाम में, और ये एग्जाम में देने की संभावना ज़्यादा बन रही है, हमें लग रहा है कि ये क्वेश्चन आ सकता है। याद रखिएगा क्वेश्चन पूछेगा निम्न में से टोर क्या है, नदी है, पहाड़ है, ज्वालामुखी है, है ना, या किसी भी तरह का दे देगा, झील है, कुछ भी दे देगा, ठीक है, पहाड़ियाँ है तो याद रखिएगा देगा ऑप्शन में पहाड़ियाँ तो पहाड़ियाँ, नहीं देगा तो नहीं। कहाँ की पहाड़ी है, तो जो पश्चिमी मैदान है ना उसके पूर्वी भाग में। ये क्वेश्चन पूछ दे कि ये टोर पहाड़ियाँ निम्न से किन क्षेत्रों में पाई जाती है, उत्तर पूर्वी राज्यों में या दक्षिणी भागों में या पश्चिमी भागों में या पश्चिमी मैदान के पूर्वी भाग में। तो पश्चिमी मैदान के पूर्वी भाग में टोर पहाड़ियाँ पाई जाती है। उसके बाद लूनी नदी यहाँ की प्रमुख नदी है जो वर्षा के दिनों में कच्छ के रन तक जाती है। या सांबर, डेडाना, दीवाना, कुचापन जैसे क्या है खारे पानी का झील है। जो सबसे ज़्यादा खारे पानी की झील है ना वो झील है वो सांभर झील, याद रखिए। कौन सा झील, सांभर झील। नेक्स्ट आ जाइए। अब इसके बाद तीसरा जो भाग बोल रहा है मध्यवर्ती मैदान या गंगा का मैदान इसको कहा जाता है। अब मध्यवर्ती मध्यवर्ती मैदान या गंगा का मैदान किसे कहेंगे, तो देखिए मध्यवर्ती मैदान या गंगा के मैदान को उसको बोलेंगे है ना, जो बीच में आ जाएगा गंगा मैदान में आ जाएगा। और ये तीसरी उपभाग है। पहली भाग था पंजाब का मैदानी भाग या पश्चिमी मैदानी भाग, है ना, पंजाब मैदानी भाग, और उसके बाद आ गया था ये बीच वाली भाग जो मैदानी भाग था, है ना, उसके बाद नीचे आ गया, है ना, कौन सा, तीसरी मैदानी भाग जो कि गंगा मैदानी भाग बोलेंगे, ठीक है। तो पहला था पंजाब या पश्चिमी मैदानी भाग, और दूसरा था राजस्थान का मैदानी भाग, और तीसरा था कौन सा, तीसरा गंगा का मैदानी भाग। इसकी जो बोलेंगे ना तो चौदह सौ किलोमीटर लंबा है, और इसका ढाल जो है ना धीरे धीरे नीचे की तरफ होते गया, जैसे मतलब इस तरह से ढाल इसका बनते गया है। बिहार झारखंड में इसी तरह के मैदानी भाग फैला हुआ है। तो उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के कुछ भागों में, पश्चिम बंगाल में भी ये कौन सी मैदानी भाग फैला हुआ है। तो क्वेश्चन पूछेगा निम्न से कौन सी मैदानी भाग बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल फैली है, तो गंगा की मैदानी भाग, या इसी को मध्यवर्ती मैदान कहा जाता है। मध्यवर्ती मैदान या गंगा का मैदानी भाग। ऑप्शन में गंगा का मैदान ना देखे मध्यवर्ती दे दे तो याद रखिएगा वो भी सही है। अब गंगा के मैदान को भी तीन भागों में बांट दिया गया। मतलब क्या है, देखिए ये पंजाब का, पंजाब या पश्चिमी मैदान हो गया, ये राजस्थान का मैदान हो गया, और ये पूरा हो गया गंगा का मैदान, क्योंकि उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल में फैला हुआ है। अब ये पूरी गंगा का जो मैदान है इसको तीन भागों में बांट दिया है। इसको कहा गया कि ये ऊपरी गंगा का मैदान, मध्यवर्ती गंगा का मैदान और ये निचली गंगा का मैदान। ऊपरी, मध्यवर्ती और ये निचली गंगा का मैदान, ठीक है। तो ये तीन तरह के गंगा मैदान को बांट दिया। ऊपरी गंगा मैदान के अंतर्गत देखा जाएगा तो दिल्ली और इलाहाबाद के क्षेत्र कुछ आ जाएंगे। मध्यवर्ती में इलाहाबाद से लेकर फरक्का तक चला जाएगा, फरक्का मतलब पश्चिम बंगाल तक। निचली में इसके अंतर्गत आ जाएगा गंगा का डेल्टा प्रदेश, निचली क्या आ जाएगा गंगा का डेल्टा प्रदेश, ठीक है। इस तरह तीन भागों में गंगा के मैदान को बांट दिया गया। समझ आ गया। क्वेश्चन कुछ भी पूछ सकता है। ऊपरी गंगा के मैदान के अंतर्गत निम्न में से कौन सा क्षेत्र आते हैं, तो इलाहाबाद दिल्ली आते हैं। मध्यवर्ती गंगा का मैदान के क्षेत्र के अंतर्गत इलाहाबाद से फरक्का आता है। निचली गंगा मैदान के अंतर्गत गंगा का डेल्टा वाला प्रदेश आता है। नेक्स्ट है जी, अब बिहार की शोक नदी किसको कहा जाता है, तो बिहार की शोक नदी जिसको कहा जाता है वह है कोसी नदी। और ये यहाँ इस नदियों में प्रतिवर्ष बाढ़ आते हैं, जिसके कारण छाड़न झील, दलदल, चौर, चाचन आदि, चौर और चौर और ये, ये भूमिका का निर्माण होती है। अब यह सुनिए ध्यान से, है ना, चौर ये चाचन नहीं, चाचन कटिएगा, चौसन तो दूसरा चीज़ हो गया यहाँ जी। पहले कहा रहा है कि जो बाढ़ खूब नदियाँ लाती है ना, तो बाढ़ द्वारा छाड़न झील, है ना, छाड़न झील या दलदल, क्या बोलता है, दलदल का निर्माण होता है या चौर मिलता है। असल होता है क्या है, जब नदियाँ ऐसी आ रही है, नदी में बाढ़ कब आता है, जब पानी खूब ज़्यादा आने लगता है ना, तो इसके एरिया से बाहर निकल जाता है पानी, ऐसे ऐसे पानी बाहर निकल जाता है। क्योंकि क्या होता है, पानी फैलने लगता है, क्योंकि उसको जगह नहीं है, नदी पूरा फुल हो गया, तो ये पानी ऐसे बाहर निकलने लगता है, और पानी बाहर निकल फिर ऐसे जाके बाद में आगे जाके ऐसे मिल जाता है। तो ये वाला जो क्षेत्र हो गया ना, पूरा बाढ़ ग्रसित क्षेत्र हो गया। अब इस एरिया में पानी तो ज़्यादा तो लगेंगे नहीं, क्योंकि ये तो ऊंचा था नदी से, नदी के ऊपर ऊंचा था, ठीक है, हल्का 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 थोड़ा थोड़ा बहुत पानी, अरे दो चार बित्ता दस बित्ता, मतलब मतलब ठेहुन भर पानी जिसको नहीं बोलते लोग, है ना, घुटना भर पानी, थोड़ा सा पानी दिखने लगेगा, उसको बोलेंगे लोग चेवर।
उसी को अब वहाँ खूब पानी लगा रहेगा तो वो हो जाएगा ज़मीन दलदल, है ना, उसी को बोला जाएगा छाड़न झील। तो क्वेश्चन पूछेगा छाड़न झील निम्न में से किसके द्वारा निर्माण होता है? तो छाड़न झील किसके द्वारा निर्माण होता है? नदियों द्वारा जब बाढ़ आती है उसके द्वारा निर्माण होता है, या दलदल का निर्माण होगा या चंवर का निर्माण होगा, इसका विस्तार होता है। दक्षिण गंगा मैदान की प्रमुख नदियाँ सोन, पुनपुन, फाल्गु और चाचन। तो जो दक्षिणी गंगा का मैदान की है, है ना, दक्षिण गंगा का मैदान है जो है, यानी साउथ साइड में गंगा का मैदान, उसकी प्रमुख अगर उसकी सहायक नदियाँ जो है, कौन कौन सी प्रमुख नदी है? तो सोन नदी है, पुनपुन है, फाल्गु है, चाचन, और ये सारी नदियाँ बिहार में एंटर करती है और जाके कहाँ मिलती है? गंगा नदी से मिलती है, है ना। यानी कि ये मान के चलिए कि बिहार का अगर नीचे ये ऊपर वाला भाग हो गया और ये निचला वाला भाग देखा जाएगा तो ये बीचों बीच से निकली गंगा नदी और नीचे से आती है ये सोन नदी, उसके बाद से पुनपुन, फाल्गु, है ना, पहले फाल्गु रहती है तब पुनपुन रहती है, पुन उसके बाद से चाचन नदी, क्यूल नदी, अजय नदी, बहुत सारी नदी है जो गंगा नदी से जाके मिलती है नीचे से आके। अब कह रहे हैं कि निम्न क्षेत्र को जहाँ जल्ला या टाल कहा जाता है। अब निम्न क्षेत्र को जल्ला या टाल किसे कहते हैं? अब ये कह रहे हैं ना, जैसे फिर से अगेन बिहार देखिए, बिहार में क्या है कि क्यों बता रहे हैं जल्ला या टाल कहा जाता है। बिहार का अगर सिर्फ दक्षिणी भाग देखा जाए, ये दक्षिणी भाग ही देखा जाए नीचे का, तो ये क्या हो गया, बीचों बीच से गुजरी है गंगा नदी। गंगा नदी के किनारे जब ये सब नदियाँ जाकर मिलती है ना, तो क्या होता है कि इस किनारे साइड में बहुत सारे एरिया में क्या होता है कि इस एरिया में है ना दलदली जमीन जमा हो जाता है। जैसे इस एरिया में नदी के कारण क्या हो गया, नदी किनारे किनारे क्या हो गया कि नदी किनारे किनारे ये मान के चलिए कि गंगा नदी गुजरी हुई है, ये गंगा नदी गुजरी हुई है, ठीक है, गंगा नदी गुजरी हुई है। अब गंगा नदी के किनारे किनारे क्या होता है कि नदियों में जब पानी ज़्यादा होता है, एक्स्ट्रा ज़्यादा होता है, तो इस एरिया में पानी हल्का हल्का लग जाता है और ये ज़मीन जो होता है ना दलदली ज़मीन हो जाता है, है ना, दलदली ज़मीन हो जाता है। इस तरह का जो ज़मीन है ना, ये पटना, ये एरिया जो है ना, यहाँ पर पटना है। कौन सा पटना जिला, या कौन सा जिला है, तो यहाँ पर पटना जिला है। ये हो गया हम लोग का पटना जिला, ये हो गया पटना जिला पूरा, ये पूरा पटना जिला है, ठीक है। अब इस पटना जिला से हम पूरब साइड में बढ़ेंगे, यानी पटना जिला से इस साइड में आगे पूरब में, तो पूरब की तरफ बढ़ रहा है, तो किनारे किनारे जो भी नदी के किनारे किनारे जो क्षेत्र है, यानी गंगा नदी के दक्षिण साइड में जो क्षेत्र है, इसको बोला जाता है टाल क्षेत्र या जल्ला क्षेत्र बोला जाता है, ठीक है। समझ आ गया होगा आप लोगों को। और ये काफ़ी ज़्यादा क्या होता है, उपजाऊ होता है, जलोढ़ मिट्टी होता है, क्योंकि नदियों द्वारा जो मिट्टी लाएगी जलोढ़ मिट्टी होगा, ये सिंपली बात है। समझ आ गया आप लोगों को। अब ब्रह्मपुत्र मैदानी भाग की तरफ बढ़ते हैं लोग। ब्रह्मपुत्र मैदानी भाग जिसको पूर्वी मैदान भी बोलते हैं, इधर हम लोग सिंधु के मैदान समझ लो, गंगा के मैदान समझ लो, अब ब्रह्मपुत्र के मैदान की तरफ बढ़ते हैं लोग। सदिया से, सदिया के उत्तर पूर्व से होकर धुबरी तक फैला हुआ, बस सदिया तो धुबरी तक फैला हुआ कौन, ब्रह्मपुत्र का मैदानी भाग। साढ़े छः सौ किलोमीटर की लंबा है, कितना लंबा है, साढ़े छः सौ किलोमीटर, ये है साढ़े छः सौ किलोमीटर लंबा, याद रखिएगा। और वही गंगा था चौदह सौ किलोमीटर, दोनों को एकदम याद रखिएगा। आगे आ जाइए। अब ये क्या कह रहा है कि आठ से सोलह किलोमीटर की चौड़ी पट्टी जो छोटे छोटे टुकड़ों, छोटे छोटे टुकड़ों में काफ़ी मोटाई में पाए जाते हैं, उस निक्षेप को भांवर कहते हैं।
अभी भावर क्या होता है समझिए, इसको बता रहा हूँ। ये मान के चलिए कि जो ये हो गया पहाड़ी, पहाड़ हो गया, ठीक है। अब आप लोग ध्यान दे-, देते होंगे लोग, जो पहाड़ी भाग होता है ना, पहाड़ी भाग, जैसे मान के चलिए पूरा पहाड़ी भाग है, होता क्या ना कि पहाड़ों पर से टूट टूट के टूट टूट के पत्थर यहाँ आके ऐसे जमा हो जाता है। क्या होता है, ये जमा हो जाता है। पहाड़ी भाग से क्या हो गया, ये टूट टूट के जमा हो गया। यहाँ क्या हो गया, ऐसे ऐसे टूट टूट के जमा हो गया पहाड़। कुछ कुछ पहाड़ के जो कंकड़ है ये क्या हो गया, टूट टूट के जमा हो गया। और टूट टूट के जमा होने के कारण यहाँ भी एक तरह से पहाड़ बन गया और आपको लग नहीं रहा है कि टूट टूट के जमा हुआ है, ठीक, उतना दिखता नहीं है, ये जमा हो गया। अब होता क्या ना कि इसी जब हिम जो यहाँ से नदियाँ जब निकलती है तो इसी में अंदर घुस जाती है और इसी के अंदर घुस जाती है, हम लोग दिखता नहीं है। आज जहाँ तहाँ से ऐसे निकल गई, यहाँ से यहाँ से निकल गई, यहाँ से निकल गई। तो हम लोग कभी कभी पहाड़ी पर घूमने जाते हैं लोग तो देखते हैं लोग, तो अक्सर क्या होता है कि वहाँ पर देखते हैं लोग तो देखते हैं चारों तरफ से कहीं कहीं से पानी निकल रहा है पहाड़ में से। आदमी सोचता है कि पानी कहाँ से निकल रहा है, पानी आ कहाँ से रहा है, पहाड़ के भीतर में से किधर से आ रहा है। तो वो पहाड़ ऊपर से पानी आता है, इसमें घुस जाता है, इसी को बोला जाता है भावर। क्या बोला जाता है, भाबर। इसी को बोलते हैं भाबर। यही जो है भाबर है, ठीक है। इसी भावर में पानी घुस गया, भंवरा में पानी घुस गया और इसी में से निकलता है। और हम लोग ये नीचे भाग में ऐसे देखते हैं कि पानी आ रहा है, जह तह से पानी आ रहा है, पहाड़ में से निकल रहा है, तो वो उसको क्या बोलेंगे लोग, भावर बोलेंगे लोग। क्या बोलेंगे, भावर बोलेंगे, ठीक है। अब उस ये तराई किसे बोलते हैं, अब पनिया निकल के जहाँ फल रहा है ना, जैसे उसी में से पनिया निकल के जहाँ फल रहा है तो पूरी तरह से पानी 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 तराई रहता है, इसीलिए उसको बोलते हैं तराई क्षेत्र। मोस्टली जो पहाड़ों के नीचे वाला जगह होता है वो तराई क्षेत्र कहलाता है, क्योंकि वहाँ नदियाँ बराबर आते जाती रहती है। अब ये लिखा है, एक दूसरा वर्ड लिखा है बांगर और भांग, अ, खादर। देखिए भाबर अलग था, बांगर अलग है। भ और ब में दोनों अंतर बहुत अंतर है। मोस्टली बच्चे क्या करते हैं, भाबर को और बांगर को एक ही मिला देते हैं। याद रखिए बागर अलग है, खादर, ये बांगर खादर दो एक ही दोनों भाई लोग है ना, और ये भाबर तो एकदम अलग हो गया। अभी दोनों एक, एक दूसरे के भाई कैसे हैं, इसको मैं बताता हूँ कैसे भाई है, इसको समझिए। हुआ क्या है कि नदियों द्वारा एक मिट्टी की निर्माण होती है, जिस मिट्टी का नाम है जलोढ़ मिट्टी। अब हर साल वो मिट्टी का निर्माण होगा ना तो उसको बोलेंगे खादर मिट्टी। हर साल नया नया मिट्टी, अब हर साल कैसे हो जाएगा, ये नदियाँ जो आती है ना तो अपने साथ मिट्टी ले ले आती है, मिट्टी ले ले आती है, और मिट्टी क्या आती है यहाँ पर इस एरिया में, इस एरिया में छोड़ देती है, और फिर नदी आगे बढ़ जाती है। तो ये जो मिट्टी होती है ना ये बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है, या ये मिट्टी जो होती है ना, है ना, इसमें उतना ज़्यादा खाद पानी पटाने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि पहले से ये खाद पानी इसमें पटा रहता है, इसको बोलते हैं लोग खादर। और वही जो नदियाँ, मान के चलिए नदी द्वारा ये मिट्टी यहाँ बनाई बनी गई थी, लेकिन अब जो है नदियाँ जो है अपनी रास्ता बदल ली, इधर से जा रही है। ये जो मिट्टी है काफ़ी पहले मैंने बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती थी, अब भी उपजाऊ है, कंपेयर किया जाए तो अभी उपजाऊ है, लेकिन खादर से कंपेयर किया जाए तो खादर से कम उपजाऊ है, तो इसको बोलेंगे बांगर मिट्टी, ठीक है। क्या बोलेंगे, बांगर मिट्टी। आगे आ जाइए लोग, मैदानी भाग आप लोग को सब समझ आ गया। अब दक्षिण के पठार के तरफ चलते लोग घूमने के लिए, इसकी औसत ऊंचाई 600 से लेकर 900 मीटर। अब यहाँ लिखा है मध्य उच्च भूमि और दक्कन के पठार। देखिए ध्यान से, मध्य उच्च भूमि और दक्कन के पठार क्या है। अगर आप सभी अभी पढ़े हैं, जस्ट हमने बताया कि यहाँ है एक नदी, कौन सी नदी, नर्मदा नदी। इसके ऊपर एक पहाड़ी, पहाड़ी क्या नाम है, विंध्याचल की पर्वत। कौन सी पहाड़ी है, विंध्याचल की पर्वत। कौन सी पहाड़ी है, तो याद रखिएगा विंध्याचल की पर्वत, विंध्याचल की पर्वत, ये है विंध्याचल की पर्वत।
अब विंध्याचल की पर्वत से दक्षिण साइड में नीचे और नर्मदा से उत्तर साइड में जो बीच में पठारी है ना, इसको बोला जाता है मध्य उच्च भूमि की पठारी। क्या बोला जाता है? मध्य उच्च भूमि की पठारी, याद रखिएगा। क्या बोलते हैं इसको? मध्य उच्च भूमि, याद रखिएगा। मध्य उच्च भूमि, ये ये जो एरिया हो गया ना, ये जो एरिया ये हो गया मध्य उच्च भूमि वाला पठारी। कौन सा? मध्य उच्च भूमि वाला पठारी, ये हो गया मध्य उच्च भूमि पठारी। और इस साइड में है कौन सी पर्वत? अरावली पर्वत। कभी कभी क्वेश्चन पूछता है कि जो विंध्याचल पर्वत है किन दो भूखंडों के मध्य मतलब फंसा हुआ है या भूखंडों के मध्य में स्थित है, तो अरावली पर्वत और मध्य उच्च भूमि के बीच में स्थित कौन सा है? ये विंध्याचल पर्वत है, ठीक है। मध्य, ये आप लोग आपको समझ आ गया कि मध्य उच्च भूमि किसे बोलेंगे। और नर्मदा नदी के जो नीचे में है, ये तो नर्मदा नदी के ऊपर में था, नर्मदा से नीचे जो है उसको बोला जाता है दक्कन का पठार। यहाँ ये क्या लिखा हुआ समझ जाते हैं। मध्य उच्च भूमि का अधिकतर भाग मालवा का पठार कहलाता है। अब सुनिए ध्यान से, जो मध्य उच्च भूमि था ना उसी को मालवा का पठार भी कहा जाता है। दो नाम हो गया। पूरब में, पूरब में क्या दिया? महादेव श्रृंखला है। पश्चिम में अरावली, पश्चिम में क्या है? अरावली है, पश्चिम में अरावली है, ठीक है। तो अभी उत्तर पश्चिम में क्या अरावली, मतलब इस साइड में अभी बोला कि अरावली पर्वत है, ठीक है। और इसके पूरब साइड में क्या है? तो महादेव की पहाड़ी है। पूरब साइड में क्या है? महादेव श्रृंखला है, ठीक है। इसको पूरब में क्या हो गया? महादेव श्रृंखला। और उत्तर पश्चिम में अरावली पर्वत, और मध्य में क्या है? विंध्याचल की श्रृंखला में घिरा हुआ है। मध्य में विंध्याचल की श्रृंखलाओं में घिरा हुआ है। मतलब क्या है, इसको फिर से समझिए। ये हो गया, मान के चलिए कि ये पठारी जो भाग हो गया, इसको बोलते हैं मध्य उच्च भूमि पठारी, या इसी को बोलते हैं मालवा का पठार। अब इस मालवा का पठार का अगर देखा जाए ध्यान से, इस साइड में अरावली पर्वत, इस साइड में यानी उत्तर और पश्चिम साइड में, इसलिए कह रहा है कि उत्तर और पश्चिम में, उत्तर पश्चिम में डायरेक्शन देखेंगे तो उत्तर पश्चिम अरावली पर्वत है। इस साइड में, इसके पूरब साइड में जो है ये महादेव की श्रृंखला है। यहाँ पर कौन सी पठारी है? पहाड़ है, महादेव की श्रृंखला। समझ आ गया। अब कह रहे हैं कि नीचे में जो है कौन सा है, तो नीचे में है जो है ये यहाँ पर है, है ना, यहाँ पर नर्मदा नदी, और यहाँ पर जो है कौन सी है, तो यहाँ पर है विंध्याचल। कौन सा विंध्याचल? अब ये विंध्याचल ये, ये जो है ना इसके मध्य में ये फंसा हुआ है, कौन सा? मध्य उच्च भूमि, इन सभी के बीच में फंसा हुआ है। अब आगे कह रहा है यहाँ से चंबल, केन, बेतवा बहुत सारी नदी निकलती है। यह भाग पश्चिम में चौड़ा और पूरब में क्या संकीर्ण, मतलब क्या है, इधर चौड़ा है और इधर ज़्यादा जाकर पतला हो गया। क्या हो गया? इधर चौड़ा है ज़्यादा और इधर आके पतला हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं लोग और समझते हैं इसमें। अब कह रहा है क्या ना कि इसका स्थानीय रूप से नाम बुंदेलखंड और बघेलखंड है। मतलब क्या है, जो इधर चौड़ा है और इधर आते आते इसका नाम, इस एरिया में इसका नाम बुंदेलखंड बघेलखंड नाम रख दिया गया। क्या नाम रख दिया गया? बुंदेलखंड और बघेलखंड नाम रख दिया गया। समझ आ रहा है आप लोग को? और इसी को छोटा और आगे बढ़ेंगे ना तो दामोदर नदी के पास आएंगे, स्वर्ण रेखा नदी के पास आएंगे, तो इसका नाम पड़ गया छोटा नागपुर के पठार। बुंदेलखंड, बघेलखंड, यानी बुंदेलखंड, बघेलखंड और छोटा नागपुर का पठार, ये सब किसका है? तो मध्य उच्च भूमि का पूर्वी विस्तार है। मध्य उच्च भूमि का क्या है? पूर्वी विस्तार है, याद रखिएगा, जिसका अलग अलग जगहों पर अलग अलग नाम है। यहाँ देखिए, देखिए इसमें दिखेगा आप लोगों को।
यहाँ देखिएगा ये, ये क्या लिख रहा है, मालवा भोपाल है ना, ये विंध्याचल पहाड़ी दिख रहा है और ये सतपुड़ा दिख रहा है, ठीक है, और ये महादेव की पहाड़ियाँ दिख रही है, ठीक है, और उसके बाद से अरावली यहाँ दिख रहा है, दिख रहा है आपको अरावली। ये जो वाला एरिया है ना, ये पूरा एरिया, ये एरिया जो है ये क्या है, ये पूरा एरिया जो है ये है, यही है मध्य उच्च भूमि का पठार, मध्य उच्च भूमि का पठार। और यहाँ देखेंगे तो यही मध्य उच्च भूमि का पठार का इधर जो आ गया छोटा नागपुर पठार का रहा है। और एक्चुअली में जानते हैं ये छोटा नागपुर पठार से भी आगे बढ़ा हुआ है, आगे जाके पहुंच गया, ये पूर्वोत्तर राज्यों की तरफ में बढ़ गया है, पूर्वोत्तर राज्यों की तरफ बढ़ गया है। यहाँ पर इसको क्या बोला जाता है, तो मेघालय का पठार बोला जाता है, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, मेघालय के पठार भी बोलते हैं। और मेघालय के पठार जो है ना, ये, ये दक्षिण का पठार पहुंचा, छोटा नागपुर पठार, और पछा पठार गया और बीच में क्या धंस गया, जो धंसा हुआ ना उस एरिया को बोलते हैं मालदा दरार, क्या बोलते हैं, मालदा दरार बोलते हैं, ये धंस गया और फिर यहाँ से ये पठार कंटिन्यू हो गया जिसको मेघालय का पठार बोलते हैं। ये पूरी पूर्वोत्तर राज्य में ये पूरी तरह से फैला हुआ है, ठीक है। तो कभी कभी क्वेश्चन पूछ जाता है कि मेघालय का जो पठारी भाग है वो किसका हिस्सा है, तो मध्य उच्च भूमि का हिस्सा या छोटा नागपुर का हिस्सा है, याद रखिएगा। आ गया जी। अब यहाँ तो ये सब दर्रा दिया है, थालघाट भोरघाट, जैसे कि आप सभी को बतावे कि थालघाट भोरघाट किधर है। अब यहाँ कुछ चीज़ें दी गई, इसको थोड़ी समझ लेते हैं लोग। जैसे यहाँ दिया हुआ है, है ना, जहाँ इसी ये बताया आप लोगों को कच्छ के रण है, है ना, उसके बाद ये खंबात की खाड़ी है, ठीक है, ये पर गिर पहाड़ी है, गुजरात में क्या है गिर पहाड़ी है, यहाँ सिंधु नदी दिख रहा है, है ना, उसको पूरा ऊपर से देखते आइए आप लोग, ठीक है। ये सब सिर्फ प्रायद्वीपीय भारत का फोटो दिया हुआ है, पूरे भारत का नहीं फोटो दिया हुआ है। यहाँ देखेंगे तो ये खंबात की खाड़ी देख लीजिए आप लोग। अब इस वाले देखेंगे तो ये मुंबई बंदरगाह है। अब मुंबई बंदरगाह से नीचे की तरफ आएंगे तो कोंकण तट आ गया। उसके बाद से गोवा की राजधानी ये पणजी दिख रहा है आप लोगों को, पणजी दिख रहा है। ये कह रहा है कि पश्चिमी घाट की खड़ी ढाली इस वाले एरिया में है और ये पश्चिमी तटीय संकरी मैदान है, संकरी मैदान। यहाँ देखेंगे तो ये मलाबार तट का है नाम, क्या कह रहा है, मलाबार, मलाबार तट। यहाँ दिख रहा है ये कार्डमम की पहाड़ियाँ है। यहाँ दिख रहा है कि अन्नामलाई की पहाड़ियाँ है जिसकी ऊंची चोटी अनाईमुड़ी है। ये है नीलगिरी की पहाड़ियाँ, देख सकते हैं। ये है पश्चिमी घाट और ये पूर्वी घाट। पूर्वी घाट में अलग अलग नाम से जाना जाता है, है ना, अलग अलग नाम से जाना जाता है। यहाँ देखेंगे तो ये पाक जल संधि है भारत और श्रीलंका के बीच में। कोरोमंडल इस वाले तट को कहा जाता है जो तमिलनाडु के साइड में है। नेक्स्ट ऊपर माजी पुलीकट झील देखेंगे तो यहीं पर है, आंध्र प्रदेश साइड में है, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश साइड में। उसके बाद यहाँ देखेंगे तो कोल्लेरू झील यहीं पर है। विशाखापट्टनम जो बंदरगाह है वो आंध्र प्रदेश में यहीं पर दिख रहा है। चिल्का झील जो है ये कहाँ है, महानदी द्वारा उड़ीसा में चिल्का झील, ठीक है, चिल्का झील है जो सबसे बड़ी खारे पानी का झील है, सबसे ज़्यादा खारा नहीं, सबसे बड़ी खारे पानी का लैगून झील है, ठीक है। ये सारी चीज़ें इसमें दी गई है। आगे आ जाइए लो, यहाँ पर आइए। अब ये कह रहा है कि सतपुड़ा की एक, एक हज़ार तीन सौ पचास मीटर की ऊंची धूपगढ़ की चोटी, याद रखिएगा सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ की पहाड़ी है, तो सतपुड़ा पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ की पहाड़ी, इसको याद रखना है। छोटा नागपुर पठार के सुस्पष्ट पठारी का ये बिहार में कई राज्यों में गया जिला में दक्षिणी सीमा तक ये गया हुआ है, यानी बिहार राज्य में भी गया हुआ है सतपुड़ा की कुछ भागे। इसका मतलब क्या है कि बिहार जो है ना, ये बिहार का अगर दक्षिणी भाग देखा जाए, बिहार क्या देखा जाए, दक्षिणी भाग अगर देखा जाए है ना। बिहार के कौन सा भाग? दक्षिणी भाग, ठीक है, दक्षिणी भाग ये हो गया, है ना, ये बिहार का दक्षिणी भाग हो गया, ये हो गया कैमूर और रोहतास। तो यहाँ से पहुँचा हुआ है ये सतपुड़ा या कि ये पठारी भाग, है ना, तो ये पहुँचा विंध्याचल के पठारी भाग जो कैमूर में और रोहतास में पहुँचा। कौन सी? विंध्याचल की पठारी भाग या मध्य उच्च भूमि का पठारी भाग। अब यहाँ जी इस पठारी भाग में बहने वाली दामोदर, सोन और स्वर्ण रेखा नदियाँ है। इससे पश्चिमी क्या कह रहा है कि इसका पश्चिमी मध्यवर्ती भाग ग्यारह सौ मीटर ऊंचा है। अब पश्चिमी मध्यवर्ती भाग बढ़ रहा है, यानी इधर पश्चिमी मध्यवर्ती भाग ग्यारह सौ मीटर, जिसे पात क्षेत्र कहते हैं। अब कह दे कि पात क्षेत्र किसे कहते हैं तो क्या बताइएगा, जो पठारी भाग का जो पश्चिमी भाग है, पठारी जो पूरा फैला हुआ, पठार जो फैला हुआ, उच्च मध्य भूमि का जो पठार फैला हुआ है, उच्च मध्य भूमि का पठारी भाग का पश्चिमी भाग को पात क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है। और छोटा नागपुर वाला जो झारखंड का सबसे ऊंचा पठारी, और सबसे ऊंचा पठारी इस वाले एरिया में है तो छोटा नागपुर का पठारी है। रांची का भी पठार पूरब में है, इसकी ऊंचाई 600 मीटर है। तीसरा पठार हजारीबाग का भी पठार है, इसकी ऊंचाई 300 मीटर है। यहाँ पारसनाथ की पहाड़ियाँ है जो एक हज़ार छः सौ पैंसठ मीटर की ऊंची है। अब आज ये अरावली की पहाड़ी है जो कि सतपुड़ा के ऊपर में चला जाएगा दक्षिण ना। अब यहाँ कह रहा है कि सतपुड़ा से दक्षिण में ताप्ती नदी बहती है। अभी मैंने बताया कि विंध्याचल के दक्षिण में नर्मदा और सतपुड़ा के दक्षिण में ताप्ती, और ये अजंता के मध्य में। दिल्ली की पहाड़ियों तक ये अरावली फैली हुई है। अरावली जो पर्वत है ना वो राजस्थान से लेकर दिल्ली तक फैला हुआ है, ठीक है। अब लिखा है कि इसके सबसे ऊंची चोटी क्या है तो माउंट आबू है। किसकी? अरावली की सबसे ऊंची चोटी mount Abu, mount Abu, mount Abu की भी ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। तो अरावली की सबसे ऊंची चोटी माउंट आबू या गुरु शिखर, दोनों में से याद रखिएगा, ठीक है। अब आइए दक्कन के पठार, मध्य उच्च भूमि के पठार समझ लिए लो। मालवा का पठार उसी में था, छोटा नागपुर उसी में था, है कि नहीं? महादेव की पहाड़ियाँ उसी में थी, सतपुड़ा की पहाड़ियाँ उसी के आसपास में था, विंध्याचल की पहाड़ियाँ थी उसके पास में, है ना। उसके बाद से मेघालय के पठार हम लोग देखे लो, ये सारी चीज़ें उसमें समझ गए लो। अब आगे जी दक्कन के पठार जानते लो। दक्कन के पठार का देखेंगे लो तो ये पाँच लाख वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है। और ये जो पठार है मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिमी आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु वाले राज्यों में फैला हुआ है। दक्कन का पठार जो होता है ना ये अधिकांश भाग असल दक्कन के जो पठार है ना वो बेसाल्ट चट्टानों से बनी है। किस चट्टानों से? बेसाल्ट चट्टानों से। और ये बेसाल्ट चट्टान जो होता है ना काले कलर का होता है। किस कलर का? काले कलर का। इसीलिए यहाँ मिट्टी जो पाई पाई जाती है काली मिट्टी पाई जाती है, और काली मिट्टी को ही बोला जाता है रेगुर मिट्टी। क्या बोला जाता है? रेगुर मिट्टी। और इसी मिट्टी में कौन सी खेती होती है? कपास की खेती खूब होती है। सारी बातें समझ आ गया। यानी कि अगर दक्कन का पठार का क्षेत्र याद कर लीजिएगा तो आपको काली मिट्टी का भी क्षेत्र याद हो जाएगा, और काली मिट्टी का क्षेत्र याद हो जाएगा तो कपास की खेती कहाँ होती है ये भी जान जाएंगे, और कपास की खेती कहाँ होती है जान जाएंगे तो मोस्टली अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूती फैक्ट्रियाँ वहीं पर ज़्यादा होंगी, सूती मिल। आगे आ जाइए। अब ये कह रहे हैं कि सबसे ऊंची चोटी है कौन सी? दोदा बेटा। किसकी? तो नीलगिरी की। नीलगिरी का सबसे ऊंचा चोटी जो है वो कौन सी है? दोदा बेटा। यहाँ का रहा थाल घाट, भोर घाट, ये सब पाल घाट, सेनकोट, ये सब उसी के पास में ये दर्रे हैं। अब दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी जो कौन सी? अन्नामुड़ाई की, अन्ना, अन्ना, अन्नामलाई की पहाड़ी की अनाईमुड़ी है। अनाईमुड़ी अन्नामलाई की पहाड़ियों की सबसे स्थित है, ठीक है, याद रखिएगा।
सबसे ऊंची चोटी अन्नामलाई की पहाड़ की कौन सी चोटी है? तो अन्नामुड़ी चोटी है। आगे जाइए, अब तटीय मैदान, दक्कन के पठार समझ आ गया। अब तटीय मैदान देखेंगे, तटीय मैदान में आएंगे। तटीय मैदान में देखा जाएगा तो जो तट नदी किनारा होता है ना उसको तटीय मैदान कहते हैं। अब यहाँ लिख रहा है कि कमी कैप या कमरीन या अंतरीप तक फैला हुआ। अंतरीप क्या होता है ना, अभी जस्ट बताया कि जो भी प्रायद्वीप के नीचे वाला भाग होता है उसको अंतरीप कहा जाता है। अब ये कह रहा है कि लैगून पाए जाते हैं। लैगून मतलब क्या होता है, जो समुद्र किनारे वाला जो जगह होता है ना उसको लैगून बोला जाएगा, ठीक है। न्यू मंगलूर, कोची बंदरगाह, ऐसे ही लैगून को उदाहरण है। मतलब देखिए मान चलिए पश्चिमी घाट है, आप लोग ऐसे पश्चिमी घाट बनाते हुए है ना, ये पश्चिमी घाट मतलब क्या है कि प्रायद्वीपीय भारत ऐसे बनता है, लेकिन एक्चुअली में क्या है ना कि ऐसे नहीं है, ऐसे आके ये ऐसे आके ये वाला ऐसे है, है ना, ऐसे पूरी भाग है, ऐसे ऐसे पूरा भाग फैला हुआ है, ऐसे फैला हुआ है, ठीक है। अब फिर उसके बाद इस, इस तरह आएंगे यहाँ पर ऐसे ऐसे, है ना, ऐसे फैला हुआ। एक्चुअली में जो पश्चिमी घाट हम लोग पूर्वी घाट है, ये सब ऐसे फैला हुआ होता क्या है कि जब किसी भी कारणवश से, मान के चलिए किसी भी कारणवश से ये वाला एरिया ब्लॉक हो गया या ये वाला एरिया ब्लॉक हो गया, तो इस तरह क्या हो गया कि ये एक अंदर झील बन गया, है ना, ये झील बन गया, ये बंदरगाह बन गया, ये वाला एरिया ब्लॉक हो गया, तो क्या हो गया, ये अंदर झील बन गया, पानी जमा हो गया। इस तरह का झील को लैगून झील बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरह की झील इस सब घाटों वाला एरिया में देखने के लिए खूब मिलता है। जैसे बंदरगाह का निर्माण हुआ, कोची बंदरगाह है ना, और क्या बोलते हैं ये मंगलुरु बंदरगाह, ये सब इसी सब लैगून में ही स्थित है। क्योंकि उस एरिया में जैसे मान चलिए अगर कोई जगह ऐसे आके ऐसे ऐसे हो गया है, अब यहाँ बंदरगाह बना देंगे तो फायदा क्या होगा, समुद्र की लहरें डायरेक्ट नहीं आएगी क्योंकि ये रोक लेगा और यहाँ आराम से जहाज़ घुस जाएगा। अब इतना पतला नहीं होता, बहुत चौड़ा चौड़ा एरिया होता है, इसीलिए जहाज़ आराम से घुस जाता है। उसको मैप में उसे बनाया जा रहा है। अब ये कह रहा है कोकड़ है ना, कोकड़ जो है, अब कह रहेगा कि यहाँ पर सौराष्ट्र और कच्छ के मैदान भी फैले हुए। पश्चिमी तटीय मैदान के भाग को कोकड़ तथा दक्षिणी भाग को मलाबार तटीय मैदान कहा जाता है। यानी कि जो ऊपर वाला एरिया है इसको बोला जाता है कोकड़ और नीचे वाले एरिया को बोला जाता है मलाबार तट। मलाबार तट केरल, केरल तक पहुंच जाता है। यहाँ इस नदियों द्वारा एस्चुरी की निर्माण होती है। एस्चुरी मतलब क्या होता है ना, देखिए इस एरिया में नदियाँ जो है ना पहाड़ों के बीच में से एक्चुअली में से निकलती है। नर्मदा हो चाहे ताप्ती हो, वो सब किसके बीच में से निकल रहा है, पहाड़ के बीच में से। तो जब पहाड़ के बीच में से निकलेगा तो मिट्टी उसको मिलेगा नहीं मिलेगा, वो क्या मिलेगा, खाली खाली उसको मिलेगा पत्थर कंकड़ और सब ले जाकर नदी में गिराएगा, तो उससे क्या बनेगा, एक एस्चुरी का निर्माण होगा। आगे जी, अब कह रहा है कि उत्तरी भाग को गोलकुंडा तट और दक्षिणी भाग को कोरोमंडल तट का। तो अब ये क्या है, तो ये वाला एरिया कह रहा है इस वाले एरिया का, यानी पूर्वी घाट के, पूर्वी घाट के उत्तर वाले एरिया को गोलकुंडा और नीचे वाले एरिया को कोरोमंडल तट कर है। उसी तरह यहाँ कोकड़ था और मलाबार तट था, बस इतना याद रखिएगा। हालांकि बहुत सारे नाम है इसके घाटिए को। अब आइए मरुस्थलीय भाग देखेंगे, मरुस्थल को देखेंगे। मरुस्थल यानी मरा हुआ स्थल, राजस्थान वाला एरिया में मरुस्थल है जो छः सौ चौवालीस किलोमीटर से लेकर एक सौ साठ किलोमीटर चौड़ा है और इसकी क्षेत्रफल जो है एक लाख चार हज़ार वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है। पंद्रह सेंटीमीटर से भी कम यहाँ बारिश होती है, यही कारण कि यहाँ मिट्टी होती है बंजर, पूरी तरह से उपजाऊ नहीं होती है। आगे जी, अब यहाँ एक जानने वाली चीज़ क्या है कि अब बालू के टीले या टिब्बे एवं बरखान का विस्तार होता है। जब बालू ऐसे जमा जमा हो जाता है ना, ऐसे बालू, पूरी बालू जमा, इसको बोलते हैं बरखान। क्या बोलते हैं? बरखान, जो अर्धचंद्रकार होता है, ठीक है। अब यहाँ पर अंतःप्रवाह की सबसे लंबी नदी है ना, लूनी नदी जो है ना, सबसे लंबी नदी है अंतःप्रवाह, ठीक है। याद रखिएगा लूनी नदी क्या है, तो अंतःप्रवाह नदियाँ है। क्या भैया? अंतःप्रवाह है, जो मतलब अंदर ही अंदर प्रवाहित होती है, खत्म हो जाती है। जैसे लूनी नदी जो होता है समुद्र में जाकर नहीं मिलता है, ये कच्छ के रण में ही जाके विलीन हो जाता है, ये समुद्र तक भी नहीं आ पाता है, ठीक है। ये अंदर प्रवाहित होती रहता है, अंतःप्रवाह हो जाएगा। अब द्वीप समूह, द्वीप समूह बारह सौ छप्पन को द्वीप है, पाँच सौ बहत्तर को तो कहाँ है बंगाल खाड़ी में, छत्तीस को जो है वो छत्तीस के ऊपर आबादी है, बाकी पाँच सौ छत्तीस के ऊपर यानी पाँच सौ छत्तीस पर आबादी नहीं है, सिर्फ छत्तीस पर आबादी है, वो भी कहाँ है बंगाली खाड़ी में। अरब सागर में सैंतालीस को द्वीप है, है ना। उसके बाद आएंगे तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है, द्वीप समूह दस डिग्री चैनल दो भागों में बटा हुआ है, यानी कि ये हो गया अंडमान, ये हो गया निकोबार। बीच में कितने डिग्री चैनल है? दस डिग्री चैनल है, मतलब कि दस डिग्री अक्षांश रेखा इसे गुजरी हुई है बीच में से। भारत के सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सी है? इंदिरा पॉइंट, इसी को पिगमेलियन पॉइंट या इसी को पार्सन पॉइंट भी कहा जाता है। मतलब क्या हुआ कि ये अंडमान और ये निकोबार, इसके सबसे निचली पॉइंट, इसका नाम क्या है? इसका नाम है इंदिरा पॉइंट, पिगमेलियन पॉइंट, या क्या इसी को बोल सकते हैं, इसी को बोल सकते हैं पार्सन पॉइंट, ठीक है। अब ये दो हज़ार चार में डूब गया था, ये चीज़ें बता चुका हूँ पहले भी। लक्षद्वीप और मिनिकाय के बीच में कितना है? ग्यारह डिग्री चैनल है, यानी ये हो गया ये लक्षद्वीप और ये हो गया मिनिकाय, है ना, सॉरी लक्षद्वीप और मिनिकाय, यानी लक्ष्य ये हो गया लक्षद्वीप, है ना, लक्षद्वीप और मिनिकाय दोनों भारत का हिस्सा है। लक्षद्वीप मिनिकाय ये कितना ग्यारह डिग्री चैनल अंतर है, और वही मिनिकाय जो कि लक्षद्वीप का ही हिस्सा है, और यहाँ से मालदीव को अगर देखा जाए तो नौ डिग्री चैनल है, ठीक है। आगे जी, बिहार के गंगा के द्रोणी में क्या है? खनिज तेल मिलने की भंडार, मैंने संभावना व्यक्त किया गया है खनिज तेल का भंडार यहाँ मिल सकता है गंगा द्रोणी में। अब आते हैं लोग क्वेश्चन आंसर में, क्वेश्चन आंसर देखेंगे लोग क्या है। लिखा निम्नलिखित में से कौन सी चोटी भारत में स्थित नहीं है? तो कौन सी चोटी नहीं है स्थित है? तो माउंट एवरेस्ट भारत में नहीं है, क्योंकि माउंट एवरेस्ट नेपाल में और इसको नेपाल में सागर माथा कहते हैं। इसकी ऊंचाई जो है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर है। सारी चीज़ें याद रखिएगा। बिहार के उत्तर पश्चिम किनारे पर हिमालय की कौन सी श्रेणी है? उत्तर और पश्चिम बिहार के, तो शिवालिक श्रेणी है, है ना। शिवालिक श्रेणी कौन सी श्रेणी है? शिवालिक श्रेणी है, जिसको सोमेश्वर की पहाड़ी भी कहा जाता है। हिमालय के निर्माण में कौन सा सिद्धांत सर्वमान्य है? कौन सा सिद्धांत सर्वमान्य है हिमालय के निर्माण में? तो प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत, है ना। कौन सा सिद्धांत? प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के कारण ही हिमालय का निर्माण हुआ, ठीक है। और हिमालय क्या है कि नवीन पर्वत है, है ना, भूगर्भ के हिसाब से और उसकी संरचना के हिसाब से वलित पर्वत है, ठीक है। और शिवालिक के बारे में बताना रहता तो शिवालिक के बारे में क्या बता सकते थे? आठ सौ छियालीस किलोमीटर लगभग फैला हुआ है पूरे बिहार में। ये शिवालिक का अगर विस्तार बिहार में देखा जाए तो, ठीक है, जिसको सोमेश्वर पहाड़ी के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ देखिए सैडल पीक, सैडल चोटी कहाँ? तो छः सौ बयालीस मीटर सैडल चोटी की ऊंचाई होती है। आगे नेक्स्ट आ जाइए, जी अगर सैडल चोटी को बोला जाए, एग्जैक्ट अगर बोला जाए तो 738 मीटर के आसपास में हो जाती है। ये 642 ना होके होना चाहिए 700 कितना होना चाहिए, 38 या 37 मीटर के आसपास में। और ये सैडल चोटी जो है ना अंडमान निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंची चोटी है। तो सैडल चोटी अंडमान निकोबार द्वीप समूह में 738 मीटर होना चाहिए। हालांकि किताब में ये यहाँ 742 नहीं होना चाहिए, 738 ही होना चाहिए, ठीक है। आगे जाइए, भारत की सबसे, तो इसको आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा, नहीं तो ये देखिए यही होता है ना कि मैं इसको पीडीएफ डाल देता हूँ तो उसमें दिक्कत क्या होता है नहीं, कुछ गलत अगर उसमें टिक लग गया है तो आप लोग उसको गलत देख लेते हैं। क्लास देखने से यही फायदा होता है कि चीज़ें करेक्ट किया जाता है, है ना। और ये सैडल चोटी के बारे में कहीं किताब में नहीं दिया होता, लेकिन क्वेश्चन दिया हुआ था तो क्वेश्चन के हिसाब से इसको पता करना पड़ा और पता करके मैंने इसको निकाल के रखा हुआ था पहले से आप लोगों के लिए। तो सैडल चोटी की ऊंचाई लगभग जो है 738 मीटर के आसपास होगी। याद रखिएगा 700 ज़्यादा ही है, 700 से कम नहीं है, ये नहीं होगा, ठीक है। और ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह का ऊंची चोटी है। भारत के सबसे प्राचीन भूखंड कौन सा जगह, प्रायद्वीपीय पठार, जो कि नीचे वाला दक्षिणी भाग है, ठीक है। पहला चैप्टर हो गया कंप्लीट। अब इसका कर लेते लो एमसीक्यू ऑन the spot, सारी चीज़ें क्लियर कर दीजिए, बात का छोड़ने, कल करो सो जो आज कर, आज करो सो अबे, फिर कब तक बैठा रह जाएगा, है कि नहीं। अभी ऑन the spot होगा। इसी तरह एक एक चैप्टर कंप्लीट होते रहेगा, चीज़ें बढ़िया होती रहेगी। आइए एमसीक्यू की तरफ चलते हैं लोग। यहाँ से देखते हैं, यह है भारत का भौतिक विभाजन पढ़ रहे थे हम लोग चैप्टर। अब इसका एमसीक्यू देख लेते हैं। आज ये पहला क्वेश्चन किधर गया, यहाँ से आया पहला क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे जी ये पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि भारत के उपबंध पूरा चुंबकीय परिणामों से संकेत मिलते हैं कि भूत का भूतकाल में भारतीय स्थला स्थलपिंड सरकरा है। तो भारतीय स्थलपिंड सरकरा जो है, मतलब कहाँ से सड़क के आया हुआ है, सरका है, सरकरा नहीं सरका हुआ है, तो कहाँ से घिसक के आया हुआ है, उत्तर से घसक के आया हुआ कि पूरब से कि पश्चिम से, बताइए। अभी जस्ट पढ़े आप लोग कि दक्षिण से घसक के आया हुआ है ना, कहाँ से घसक के आया। भारत के उपबंध चुंबकीय परिणामों संकेत मिलते हैं कि भूताल में भारतीय स्थल स्थलपिंड सरका है। तो स्थलपिंड कौन सरका, उत्तर की, उत्तर को सरका हुआ है, ठीक है। मतलब सिंपली कह रहा है कि नीचे से आप सरक के ये आया हुआ है, जो किसका हिस्सा है, गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। आगे जी नेक्स्ट दूसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड का भाग है जिसे कहते हैं, विशाल भूखंड का भाग यानी किसका भाग है, भारत जो है गोंडवाना लैंड का भाग है, ठीक है। और ये आईएएस की प्री एग्जाम में पूछा हुआ था। तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिएगा तो लिखा हुआ है क्या, भारत में कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित किया है। तो भारत को अगर प्राकृतिक प्रदेश के हिसाब से देखा जाएगा, प्राकृतिक भागों से, तो छः भागों में बांटा गया एससीईआरटी के हिसाब से। हालांकि है ना एनसीईआरटी में इसको चार भाग में देता है, लेकिन याद रखिए कि छः भाग में बांटा गया। जैसे इस आंसर में आपको चार भाग मिलेगा, ठीक है। तो प्राकृतिक प्रदेशों के हिसाब से भारत को छः भागों में बांटा गया, इस बात को याद रखिएगा। अलग अलग जगह पर अलग अलग पूछता है। जैसे देखिए यहाँ लिखा भी है ना कि छः भाग बांटा गया एनसीईआरटी के अनुसार। देखिए एनसीईआरटी के अनुसार छः भाग में बांटा गया, देखिए मेंशन भी कर दिया। और एनसीईआरटी क्या, एससीईआरटी बिहार बोर्ड में भी छः भाग से बांटा गया। अगला क्वेश्चन लिखा है कि उत्तराखंड है ना, उत्तराखंड उत्तराखंड के किस भाग में पताल पताल टोंड कुएं पाए जाते हैं? तो कहाँ पाए जाते हैं? तो तराई में पाए जाते हैं। देखिए पताल टोंड कुएं। पाँच नंबर क्वेश्चन है ये। पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्या, भारत के भू आकारों की रचना के संबंध में निम्नलिखित कौन सा कथन पर मनन कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर क्या करना है? मनन करना है। आइए मनन करते हैं लोग। कह रहा है कि संरचनात्मक दृष्टि से मेघालय पठार दक्कन पठार का ही विस्तार है। तो संरचना दृष्टि मेघालय जो पठार है किसका हिस्सा है? दक्कन का हिस्सा है, ठीक है। कश्मीर जो घाटी है, कश्मीर की घाटी की रचना एक समभिंति से हुई है। कश्मीर घाटी की रचना ठीक है समभिंति से हुई है। तीसरा जो है गंगा मैदान की रचना एक अंत अग्र अग्रगर्त में हुआ है, ठीक है। मतलब पहले वो गड्ढा था, अग्रगर्त धीरे धीरे वो गंगा का मैदान बना। उसके बाद हिमालय की उत्पत्ति भारतीय प्लेट और एशियाई प्लेट तथा चीनी प्लेट के त्रिकोणीय अभिसरण से हुआ है। नहीं, चीनी प्लेट नहीं लड़ा, सिर्फ भारतीय और एशियाई प्लेट लगा था। एक दो तीन ये तीनों ही सही हो जाएगा, बाकी छोटा सही नहीं होना चाहिए, ठीक है। वन टू थ्री, हाँ ये नंबर आंसर ठीक है। नेक्स्ट है जी, चार नंबर क्वेश्चन किधर गया, छः नंबर क्वेश्चन सॉरी, कह रहा है क्या छः नंबर क्वेश्चन याद रखिए, क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, यानी कि कौन सा कथन जो है गलत है, असत्य है। समझते हैं असत्य कौन सा है? तो असत्य कह रहा है कहा कि भौ भू भू भौमिकीय दृष्टि से प्रायद्वीप क्षेत्र का सबसे, भारत का सबसे प्राचीन भाग है। सिंपल वही बात है कि प्राचीन क्षेत्र जो है ना सबसे पुराना, ठीक है। हिमालय विश्व के सबसे नवीन वलित पर्वतों में से एक है, ठीक है। भारत के पश्चिमी समुद्र तट का निर्माण नदियों की जमाव के द्वारा किया गया है। पश्चिमी तट का निर्माण नदियों के जमाव नहीं, पश्चिमी तट का निर्माण तो ये पठारों से हुआ है। भारत में गोंडवाना शिलाओं में यानी गोंडवाना चट्टानों में कोयले का बृहदन भंडार है, तो बिल्कुल भंडार अंठानवे परसेंट कोयला जो है वो गोंडवाना लैंड का ही पाया जाता है अपने भारत में। तो तीसरा नंबर सी नंबर गलत हो जाएगा। सात नंबर क्वेश्चन है ये, सात नंबर क्या कर रहा है, कह रहा है निम्नलिखित सूची वन और सूची दो को एक साथ सम्मिलित कीजिए। <coughs> किसको किसको एक दूसरे कार्य सम्मिलित करने के लिए, तो कह रहा है कि सूची वन और सूची दो को क्या कीजिए, सम्मिलित कीजिए। तो याद रखिए इसको अगर देखा जाए दक्कन ट्रैप देखा जाएगा, दक्कन ट्रैप, तो दक्कन ट्रैप किससे मैच करेगा, तो याद रखिएगा दक्कन ट्रैप अगर इसमें से देखा जाए तो दक्कन ट्रैप हो जाएगा क्रीटियस आदि नूतन हो जाएगा, दक्कन ट्रैप हो जाना चाहिए, है ना। उसके बाद कह रहा है कि पश्चिमी घाट तो उत्तर नूतन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अरावली देखा जाएगा तो अरावली देखा जाए तो प्री कैम्ब्रियन यानी सबसे पुरानी है। नर्मदा ताप्ती, नर्मदा ताप्ती देखा जाए, नर्मदा जो ताप्ती है ये किससे मैच करेगा, जलोढ़ निक्षेप। नर्मदा ताप्ती का जलोढ़ निक्षेप जो है ये अत्यंत नूतन हो जाएगा, अत्यंत नूतन, ठीक है। नर्मदा ताप्ती का तो ऑप्शन नंबर किससे मैच कर रहा है इसका, इससे, उसका तो प्री कैम्ब्रियन इससे हो जाएगा, पश्चिमी घाट इससे हो जाएगा, ये नहीं पश्चिमी घाट तो दक्कन ट्रैप इससे हो जाएगा, पश्चिमी घाट इससे हो जाएगा, यानी ए का तीन, ए का तीन, ए का तीन, ठीक है, ये हो गया। और बी का क्या हो गया, बी का एक, ये वाला आंसर हो जाएगा आपका सही। आ गया जी।
यहाँ लिखा है कि केरल का केरल का कुड्डा नाडु प्रसिद्ध है, तो मीठे पानी की झील के लिए, भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र के लिए, या अब कुड्डा नाडु किस लिए फेमस है, या प्रवाल द्वीप के लिए, या भारत के सबसे पश्चिमी, अब सबसे पश्चिम में स्थित बिंदु के लिए। तो क्या है, तो कुडा, ये कुडानाडु, कुडानाडु क्या है, तो याद रखिए भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है। भारत का सबसे कम ऊंचाई वाला क्षेत्र कौन सा है, तो केरल का कुडानाडु। कुडानाडु क्या है, सबसे न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है, इसको याद रखिएगा लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, निम्न में से कौन सा मरुस्थल है? निम्न में से कौन सा मरुस्थल है? सिंधु क्षेत्र, गंगा क्षेत्र, असम क्षेत्र या मध्य भारत क्षेत्र। जो सिंधु का जो क्षेत्र है ना, वो उसमें एरिया में मरुस्थल है। कौन सा मरुस्थल? तो हम लोग का मरुस्थल क्या नाम है? थार मरुस्थल। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है? तो धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है कौन सा जिला? तो याद रखिएगा रोहतास जो है वो धारवाड़ भूस्तरीय वाला रचना से नहीं है, क्योंकि ये कैमूर और रोहतास जो होता है ना, ये विंध्याचल का हिस्सा है, पठारी बाग का हिस्सा है। नेक्स्ट है जी, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में न्यूनतम है, यानी सबसे नया है? तो कौन सा, कौन सा चट्टान प्रणाली सबसे नया न्यूनतम है? निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में न्यूनतम है, सबसे नया कौन सा हो जाएगा? तो गोंडवाना समूह हो जाएगा सबसे नया। देखिए सबसे पुराना हो जाता है ना, सबसे पुराना धारवाड़ हो जाता है, ठीक है, और सबसे नया कौन सा हो जाएगा? गोंडवाना लैंड हो जाएगा। आगे जी नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ से नया टॉपिक शुरू हुआ। अब ये इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे लोग, हो गया यहाँ जी, यहाँ पे देखिए एक नंबर क्वेश्चन आ जाइए यहाँ पे, इसको देखिए। निम्नलिखित विचारों को विचार कीजिए, निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए, मतलब जो भी कथन दिया गया उस पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूटों पे पूरा कीजिए। सिंपल बात कर रहा है कि इसका कथन और कारण ढूंढना है। कह रहा है कि हिमालय से निकलने वाली सभी नदियाँ सतत वाहिनी हैं। तो हिमालय से निकलने वाली सभी सभी नदियाँ क्या है? सतत वाहिनी है। और दूसरा कह रहा है क्या कि हिमालय अपनी वर्षा का अधिकांश दक्षिणी पश्चिमी मानसून से प्राप्त करता है। तो वर्षा, हिमालय अपनी वर्षा का अधिकांश जो भाग है वो दक्षिण पश्चिमी मानसून से प्राप्त होता है। तो ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन दोनों एक दूसरे को कोई कथन से मैच नहीं कर रहा है, दोनों कथन अलग अलग है, ठीक है। तो दोनों ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर और ए की व्याख्या नहीं करता है, ठीक है, ये अलग अलग ही हो गया दोनों तरह से। दूसरा नंबर क्वेश्चन है जी, दूसरा क्वेश्चन क्या रहेगा, निम्नलिखित फिर वक्तव्य पर विचार पर विचार कीजिए, कौन गलत कौन सही। फिर कथन वाला बात आ गया, कह रहा है कि हिमालय से निकलने वाली नदियाँ सतत वाहिनी है, हिमालय नदियों का उद्गम स्रोत हिमालयों में स्थित है। तो ये भी क्या है कि ए और आर दोनों सही लग रहा है, ठीक है, लेकिन हिमालय नदियाँ उद्गम स्रोत हिमानियों से निर्मित, इसीलिए सतत वाहिनी, ठीक है। आर ए की व्याख्या करता है क्योंकि ये उद्गम निकलती है हिमानियों से, यही कारण है कि हमेशा ये सतत वाहिनी माने हमेशा ये बहते रहती हैं। तो बी नंबर आंसर हो जाएगा कौन सा, आर ए की पुष्टि करता है, ठीक है। तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है हिमालय की रचना समानांतर वलय श्रेणियों में हुई है जिसमें से प्राचीनतम श्रेणी है। प्राचीनतम श्रेणी कौन है? बृहद हिमालय की श्रेणी प्राचीनतम श्रेणी है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, चार नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि यदि हिमालय पर्वत श्रेणियों नहीं होती तो भारत का सर्वाधिक संभाव्य भौगोलिक प्रभाव क्या होता? तो भारत का अगर भौगोलिक प्रभाव देखा जाए तो देश का अधिकांश भाग साइबेरिया से आने वाली ठंडी लहरों में का अनुभव करता, बिल्कुल करता। सिंधु गंगा का मैदान सुविस्तृत जलोढ़ मृदा में से वंचित रहता, यानी जलोढ़ नहीं रहता, बिल्कुल नहीं रहता, क्योंकि उधर से सनक सनक हवा मारता तो ये पूरी तरह से ठंडा ही रहता एरिया। मानसून का प्रतिरूप वर्तमान प्रतिरूप से भिन्न होता है, बिल्कुल होता है, सब हो जाएगा एक दो तीन, नहीं केवल नहीं, एक दो तीन, तीन हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए, पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान, है ना, तो उप हिमालय के क्षेत्र में फैले समतल मैदान जो है, समतल मैदान को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? भाबर कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि हिमालय का ही हिस्सा रहता है, पत्थरों का हिस्सा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है हिमालय का पर्वत पर्वतपादीय प्रदेश है, यानी पर्वत वाला प्रदेश कौन है? तो शिवालिक हो जाएगा। पर्वतपादी मतलब होता है पर्वत के एकदम नीचे वाला पैर वाला हिमालय, तो शिवालिक हो जाएगा। शिवालिक की पहाड़ियाँ निम्न में से किसका हिस्सा है? अगर शिवालिक पहाड़ियाँ देखा जाए किसका हिस्सा है शिवालिक? तो अरावली का, पश्चिमी घाट का, हिमालय, हिमालय का ही हिस्सा है शिवालिक। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, एम पी पी सी एस में पूछा हुआ है। अगला लिखा हुआ है कि शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ, तो कब हुआ शिवालिक श्रेणी का निर्माण? तो याद रखिएगा सेनोजोइक काल में हुआ था शिवालिक का। किस काल में? सेनोजोइक काल में। नेक्स्ट, शिवालिक श्रेणी की श्रेणी की ऊंचाई है, तो शिवालिक शिवालिक श्रेणी की ऊंचाई जो था वो लगभग इकसठ सौ मीटर था ना। शिवालिक नहीं, शिवालिक श्रेणी इकसठ सौ मीटर है, इकसठ सौ तो मध्य हिमालय का था। शिवालिक श्रेणी की ऊंचाई कितनी थी? तो शिवालिक श्रेणी की ऊंचाई अगर देखा जाएगा तो नौ सौ से लेकर ग्यारह सौ मीटर के मध्य होती है, जो कि इस ऑप्शन में नहीं दिख रहा है, नौ सौ से लेकर ग्यारह सौ मीटर तक। अगला क्वेश्चन है जी, कुमायूं हिमालय निम्नलिखित में से किन नदियों के बीच में स्थित है? तो कुमायूं जो है, अगर कुमायूं देखा जाएगा तो किसके बीच हो जाएगा? सतलज और काली के बीच में हो जाएगा। और तीस्ता ब्रह्मपुत्र के बीच में, ये सिंधु और सतलज के बीच में कौन सा हो जाएगा? पंजाब हिमालय या कश्मीर हिमालय। और सतलज और काली के बीच में कौन सा हो गया? सतलज और काली के बीच में हो गया कुमायूं हिमालय, और इसी को हिमाचल हिमालय भी था नाम। उसके अलावा फिर से काली और तीस्ता के बीच में देखेंगे तो नेपाल हिमालय, तीस्ता और ब्रह्मपुत्र के बीच में देखेंगे तो असम हिमालय। सब हिमालय के बारे में याद रखिएगा। शिवालिक के शिवालिक शैल समूह के दक्षिण में भंवर क्षेत्र उदाहरण है, किसका उदाहरण है? तो गिरिपद में स्थित ये क्षेत्र है, इसी का उदाहरण है। गिरिपद मतलब होता है पहाड़ के, गिरि मतलब पहाड़, पद मतलब होता है उसका पैर, पहाड़ के पैर।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है कि आप यदि जब आप हिमालय की यात्रा करेंगे तो आप निम्नलिखित में से देखेंगे गहरे गड्ढे मिल जाएगा आपको देखने के लिए, ठीक है, गहरा गड्ढा तो मिलेगा ही। यू आकार घुमा, घूमने वाली नदियाँ, क्योंकि पहाड़ों पर से ऐसे घूम जाती है नदियाँ, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ये भी मिलेगा। समानांतर पर्वत श्रेणी मतलब एक समान पर्वत खूब देखने को मिलेंगे, ये भी मिलेगा। भूस्खलन के लिए उत्तरदायी तीव्र ढाल, ढाल भी मिलेंगे, सब मिलेगा। ये एक दो तीन चार सब हो जाना चाहिए। तेरह नंबर क्वेश्चन, ये आई एस एग्जाम में खूब पूछता है ये फोटो वाला फिगर, ठीक है। एक नंबर क्या है, दो नंबर क्या है, तीन नंबर क्या है, क्या है। नीचे दिए गए जम्मू और कश्मीर मानचित्र की जांच कीजिए, एक दो तीन चार अंकित पर्वत का। तो आई थिंक हमें लग रहा है कि ये काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल का ही फोटो दिया है। ऑप्शन में देखते हैं है कि नहीं, हाँ जी वही चीज़ कर रहा है, ठीक है ना। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल किधर गया ऑप्शन में, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल। अब इसमें बताइए, इसमें आप लोग अभी जस्ट पढ़े लो, जास्कर किसका हिस्सा था और पीर पंजाल किसका हिस्सा था? ये था महान हिमालय का हिस्सा और ये था लघु हिमालय का हिस्सा, हिस्सा यानी मध्य हिमालय या लघु हिमालय का हिस्सा था पीर पंजाल। इस वाले एरिया में जास्कर वाला में क्या था, तो मर्ग एरिया था, यानी कश्मीर का मर्ग था, घास के मैदान था, है ना। और इस वाले लघु हिमालय में जो था इस एरिया है ना मध्य वाले, इसमें था दून घाटी या द्वार घाटी, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए लघु हिमालय में समझिए, लघु हिमालय में स्थित है, लघु हिमालय में स्थित स्थित है, मध्य में क्या है, तो लघु हिमालय जो है जो स्थित है वो किसके किसके बीच में स्थित है, लघु हिमालय यानी मध्य हिमालय की बात कर रहा है, तो सबसे नीचे हो जाएगा शिवालिक और ऊपर हो जाएगा महान हिमालय। तो महान हिमालय और शिवालिक के बीच में होगा, कहाँ हो गया महान हिमालय और शिवालिक, ये हो गया, मैंने बीच वाले हिमालय को पूछ रहा है। बहुत आसान क्वेश्चन है, उत्तराखंड में पूछा हुआ है, देखिए उत्तराखंड के बारे में पूछ दिया है, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या ये छत्तीसगढ़ के पीसीएस एग्जाम में पूछा हुआ है, पश्चिमी भाग में, पश्चिमी भाग में हिमालय, हिमालय के श्रेणियों को दक्षिण से उत्तर की ओर निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है, यानी दक्षिण से उत्तर की तरफ बढ़ रहा है, यानी कि दक्षिण से ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। तो दक्षिण से उत्तर की तरफ बढ़ेंगे तो सबसे पहले बढ़ेगा शिवालिक, मध्य हिमालय, उसके बाद से बृहद हिमालय। तो शिवालिक सबसे पहले, ये हो गया शिवालिक, और इसमें शिवालिक के बाद महान नहीं होगा, ये होगा शिवालिक और लघु हिमालय और महान हिमालय, ठीक है। नीचे से ऊपर की तरफ करने के लिए कह रहा था। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे नवीन पर्वत श्रेणी है, तो सबसे नया बोलेगा तो याद रखिएगा शिवालिक मार दीजिएगा धड़ाक से, मतलब चाहे हिमालय रहता तो हिमालय मार दीजिएगा। अगला सत्रह नंबर क्वेश्चन लिखा है कि अधोलिखित उच्चावच आकृतियों पर ध्यान दीजिए, जास्कर, धौला, धौलाधर, लद्दाख और काराकोरम। क्या करा है इसके बारे में देखिए तो क्या कह रहा है, क्या रहा है कि उपयुक्त उच्चावच आकृतियों का दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़िए। तो दक्षिण से उत्तर की तरफ बढ़ेंगे तो सिंपली बात है कि सबसे ऊपर में हो जाएगा, सबसे ऊपर में उत्तर में हो जाएगा काराकोरम। तो यानी जिसको काराकोरम लास्ट में होगा वही आंसर होना चाहिए। किधर था काराकोरम लास्ट में? अच्छा इसमें नंबर दिया हुआ है कि एक नंबर दो नंबर इस तरह दिया है, तो चार नंबर सबसे लास्ट आएगा, चार नंबर सबसे लास्ट आएगा, याद रखिए क्या आएगा है ना। और उसके बाद काराकोरम <coughs> काराकोरम के बाद आएगा लद्दाख, यानी ऊपर रहेगा चार तब तीन, है ना, चार तीन लद्दाख, उसके बाद से जास्कर आ जाएगा एक, चार तीन एक जिसमें है उसको बताइए किधर गया, है ना। कह रहा है कि दक्षिण की तरफ से देखना है, यानी सबसे लास्ट में आ जाएगा चार तब तीन तब एक, यही बोले, यही वाला आंसर, यही वाला आंसर हो जाएगा। दक्षिण यानी नीचे की तरफ से देखना है, तो नीचे की तरफ से देखेंगे तो सबसे पहले ये धौलावीरा मिलेगा, उसके बाद से लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, तो पीर पंजाल मिलेगा, उसके बाद से ये लद्दाख मिलेगा, लद्दाख के ऊपर में काराकोरम मिलेगा, जो ऑप्शन में दिया उसी हिसाब से, सिंपली बात है। अब यहाँ कह रहा है क्या, निम्नलिखित में से उत्तर की ओर की क्रम वाली पर्वत श्रेणी की बताइए। फिर कह रहा है उत्तर दिशा की ओर, यानी नीचे से ऊपर की तरफ जाना है, फिर वही ऊपर से घुमा रहा है, उल्टा घुमा रहा है हम लोग को, तो नीचे से ऊपर की तरफ जाना है। ऊपर से नीचे आप जानते हैं ना, ऊपर से नीचे है काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल। तो इसका मतलब नीचे से देखना, तो पहले पीर पंजाल होना चाहिए ऑप्शन में, तो पीर पंजाल, पीर पंजाल ये भी है, ये भी है, तीनों है। पीर पंजाल के बाद जास्कर देखिए, तो पीर पंजाल के बाद जास्कर इसमें दिख रहा है और कुछ में दिख नहीं रहा, बस यही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एक नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पूर्व से पश्चिम की ओर, अब पूर्व से पश्चिम की तरफ कह रहा है जाने के लिए, क्या कह रहा है पूर्व से, यानी कि इधर से इधर आना है, ये हो गया ईस्ट यानी पूरब और पश्चिम, पूरब से पश्चिम की तरफ आइए, तो पूरब से पश्चिम की तरफ जब आइएगा तो आपको एवरेस्ट जो है इधर मिलेगा, बीच में यहाँ मिलता है ये कंचनजंगा, ठीक है, तो ये कंचनजंगा हो गया, ये एवरेस्ट हो गया, मान के चलिए माउंट एवरेस्ट, ठीक है। और उसके बाद देखा जाएगा तो कौन सा हो जाएगा, उसके बाद और देखा जाए तो अन्नपूर्णा जो होता है, है ना, कंचनजंगा एवरेस्ट के बाद इधर मिलेगा अन्नपूर्णा, ये हो गया अन्नपूर्णा एपी, अन्नपूर्णा इधर मिलेगा, अन्नपूर्णा के बाद क्या दिया है, है ना, एवरेस्ट हो गया, कंचनजंगा अन्नपूर्णा हो गया, और धौला धौलागिरी, धौलागिरी तो सबसे नीचे इधर है। तो पूरब से पश्चिम की तरफ आ रहा है तो सबसे पहले क्या मिलेगा हम लोगों को, कंचनजंगा मिलना चाहिए। तो कंचनजंगा किसमें सबसे पहले, कंचनजंगा इसमें भी है, इसमें भी है, कंचनजंगा के बाद बाद एवरेस्ट मिलना चाहिए, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन देखिए लिखा हुआ, उत्पत्ति की दृष्टि से निम्न पर्वत श्रेणियों में से सबसे न्यूनतम कौन सा है, तो सबसे नया कौन सा है उत्पत्ति की दृष्टि से, तो अजंता, कैमूर और पालकोंडा, ये सब जो पहाड़ी है ना, ये सब पहाड़ी है किसके, पठारी वाला दक्षिण भारत की पठारी हो जाएगा। लेकिन पटकोई जो श्रेणी है ये है हिमालय की श्रेणी है। अभी पढ़े हिमालय के जो पूर्वोत्तर भारत में उड़ता है, इसको पूर्वांचल की पहाड़ियाँ कहा जाता है, उसमें कौन कौन सी पहाड़ियाँ थी, पटकोई थी, नागा था, मीजो था, है कि नहीं, ये सब पहाड़ी था। तो पटकोई जब हिमालय का हिस्सा है तो हिमालय खुद ही नया, तो पटकोई भी नया हो गया। अगला क्वेश्चन आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा पटकोई पहाड़िया के संलग्न नहीं है, तो प-, प-, पट-, पटकोई पहाड़ी के साथ नहीं है वो त्रिपुरा नहीं है, नागा, मीनो, मणिपुर और मिजो तो सब एक ही साथ है। पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है, तो पीर पंजाल जो है श्रेणी कहाँ पाई जाएगी, तो जम्मू कश्मीर के पास में पाई जाएगी पीर पंजाल, वहीं पर ना ये एरिया पाया जाता है, कौन सा, अ, ये दून घाटी या द्वार घाटी।
अब अटल टनल के बारे में समझिए, अटल टनल में क्या दिया है? अटल टनल में दिया है क्या, कह रहा है कि अटल टनल के बारे में कि अटल टनल संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा सही है या नहीं है। इसका निर्माण जो है, इसका निर्माण सड़क सीमा सड़क संगठन द्वारा किया गया, यानी B R O border road organisation द्वारा, बिल्कुल सही। यह मनाली और लाहौल स्पीति घाटी को जोड़ती है, सही। यह हिमालय के पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला के मध्य स्थित है, बिल्कुल सही है। यह भारत के सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ठीक है। एक, एक दो तीन चार सब सही हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये हमको लग रहा है कि चार पाँच क्वेश्चन के बाद ही कंप्लीट हो जाएगा। निम्न हिमालय पर्वत श्रेणियों में से किससे पर्वत श्रेणी को अटल टनल पार करता है? तो किसको पार करता है? तो पूर्वी, ये पीर पंजाल को पार करता है, पूर्वी पीर पंजाल के, देखिए पूर्वी साइड के पीर पंजाल को पार करता है। और ये बीपीएससी 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन, तो इसको तो क्वेश्चन आने की संभावना बन सकती है, ठीक है, पकड़ लीजिएगा आप लोग इसको। अगला क्वेश्चन देखिए, किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है? तो कश्मीर घाटी जो स्थित है किन दो के मध्य स्थित है? तो बृहद हिमालय और पीर पंजाल के बीच में कश्मीर घाटी है। कश्मीर घाटी स्थित है, फिर वही दोबारा क्वेश्चन पूछ दिया, यूपीपीसीएस में पूछा हुआ है। तो पीर पंजाल और हिमाद्री पर्वत, यानी हिमाद्री बोलिए या हिमालय पर्वत बोलिए, सॉरी हिमाद्री बोलिए, महान हिमालय बोलिए, बृहद हिमालय बोलिए, ठीक है, ये सब एक ही के नाम है। आंतरिक हिमालय बोलिए, सब एक ही है, नाम सिर्फ बदल दिया है। देखिए एमपीपीसीएस उसी को दिया है बृहद हिमालय, और ई क्या कर दिया है यूपीपीसीएस उसी को बदल दिया हिमाद्री पर्वत श्रेणी। बात एक ही है, दोनों एक ही पर्वत है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन करें, निम्नलिखित में से कौन सा अक्साई चीन का भाग है? तो अक्साई चीन वाला जो एरिया है वो कब्जा करके रखा हुआ है वो कौन सा है? तो लद्दाख का पठार है, ठीक है। ग्रेट हिमालय की ऊंचाई कितनी है? तो ग्रेट हिमालय की ऊंचाई अगर देखा जाए तो आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर एक्चुअली में मान सकते हैं, उसके आसपास में कहीं कहीं आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर भी देता है। तो ऑप्शन कुछ है नहीं तो आठ हज़ार आठ सौ पचास ही होगा। अगला क्वेश्चन, हिमालय हिम, हिमालय पर्यायवाची है, तो हिमालय जो है पर्यायवाची क्या है? तो हिमालय के पर्यायवाची अगर देखा जाएगा, हिमालय की पर्यायवाची, सॉरी हिमाचल लिखा है, हिमाचल हिमालय बोल रहा हूँ, हिमाचल की पर्यायवाची मध्य हिमालय, मतलब हिमालय जो है ना, मध्य हिमालय जो है उसी के क्षेत्र में बसा हुआ है हिमाचल। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, क्या कह रहा है कथनों पर विचार करने के लिए? कह रहा है कि भारत में हिमालय केवल पांच राज्यों में फैला हुआ है। तो हिमालय जो है पांच राज्यों में फैला हुआ है, विचार इसमें कौन सा सही है? तो हिमालय पांच राज्यों में नहीं फैला हुआ है, है ना। भारत पश्चिमी घाट केवल पांच राज्यों में फैली हुई है, पश्चिमी घाट भी पांच राज्यों में फैला हुआ है, ये भी देखा जाए ये भी सही नहीं लग रहा। पुलिकट झील केवल दो राज्यों में फैली हुई है, तो पुलिकट झील जो है ये दो राज्यों में फैली हुई है, आंध्र प्रदेश और ये क्या बोलते हैं तमिलनाडु में, तो ये सही है, केवल तीन जो है सही है। आ गया जी। हिमालय पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का हिस्सा नहीं है? तो हिमालय पर्वत श्रेणी किसका हिस्सा नहीं है? तो उत्तर प्रदेश का हिमालय, हिमालय पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? उत्तर प्रदेश का हिस्सा नहीं है।
अगला क्वेश्चन, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा श्रेणी सबसे न्यूनतम है? सबसे नया कौन हो जाएगा? सबसे नया हो जाएगा हिमालय श्रेणी, जो कि सी में है, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सी भारत के न्यूनतम श्रेणी श्रेणी है? तो न्यूनतम श्रेणी हिमाद्री श्रेणी हो जाएगा, जो कि महान हिमालय है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित कथनों को, नीचे दिए गए कथन को दिए गए हैं, जो एक कथन को ए और दूसरे कथन आर है। अब इसको देखना है कि कौन सही है नहीं सही है। ये कह रहा है कि भारत में सर्वाधिक घनत्व वाला भूकंपीय क्षेत्र हिमालय क्षेत्र में स्थित है, ठीक है, स्थित है उसी क्षेत्र में। हिमालय के कई अनुदैर्ध्य उत्क्रम क्षेत्र अवस्थित है। हिमालय में कई अनुदैर्ध्य उत्क्रम क्षेत्र अवस्थित है, इसी कारण से तो भूकंपीय क्षेत्र है। ये आर और ए की सही व्याख्या करता है, बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला जी, मणिपुर पहाड़ियों में से घिरा इम्फाल बेसिन एक सुंदर उदाहरण है। क्या चीज़ उदाहरण है? तो याद रखिएगा सरोवरीय मैदान का उदाहरण है। सरोवरीय सरोवरीय मैदान का उदाहरण है, याद रखिएगा। मणिपुर का जो इम्फाल बेसिन है इसको क्या बोलते हैं? सरोवरीय मैदान भी बोलते हैं। इसको पकड़ लीजिएगा आप लोग। हिमालय पर्वत श्रेणी के निम्नलिखित में से एक कथनों में से कौन सा सही है, कौन सा कथन सही है गलत है जो भी है ना। कह रहा है क्वेश्चन कह रहा है मुख्य हिमालय की परतदार चट्टानें जीवाश्महीन है। तो जीवाश्महीन है नहीं, जीवाश्महीन नहीं होगा। कह रहा है कि लघु हिमालय की परतदार चट्टानें समुद्री जीव जंतुओं के जीवाश्म मिलते हैं, बिल्कुल मिलते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट लिखा हुआ है कि बाह्य हिमालय या शिवालिक हिमालय में मानव सभ्यता के अवशेष मिले मिले हैं, दो और तीन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, हिमालय के किस भाग का करेवा भू आकृति पाई जाती है? तो करेवा भू आकृति कहाँ पाई जाती है? याद रखिए करेवा जो होगा कश्मीर वाले क्षेत्र में पाया जाएगा, ठीक है। कैलाश पर्वत निम्न में से किस क्षेत्र में अवस्थित है? तो कैलाश पर्वत जो है तिब्बत वाले क्षेत्र में अवस्थित है, याद रखिएगा, जो चाइना वाला अभी कब्जा करके रखा हुआ है। तो इस तरह हम लोग का ऑब्जेक्टिव हो गया कंप्लीट। लगभग इसमें अड़तीस था, उसमें लगभग तीस तीस था, तो लगभग साठ सत्तर ऑब्जेक्टिव हो गया, चैप्टर हो गया कंप्लीट। कैसा लगा क्लास आप सभी बताइएगा। तीसरे चैप्टर को बहुत जल्द डाल दूंगा, इसको भी आज ही उसको अपलोड कर दूंगा। तो इस तरह क्लास देखते रहिएगा, क्लास भी देखते रहिए, उसके साथ साथ ऑब्जेक्टिव बनाते रहिए, दोनों चीज़ें ऑन the spot complete होते रहेगा। इससे बेहतरीन आपकी तैयारी हो जाएगी। उम्मीद कर रहा हूँ क्लास अगर बेहतर लग रहा होगा तो कमेंट करके जरूर बता सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर कर सकते हैं। फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।